जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस करंट अफेयर सीरीज में, जिसमें लोग स्पीडी दो हज़ार बाईस से दो हज़ार चौबीस कर रहे हैं। फरवरी दो हज़ार तेईस से लेकर एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक का पूरा संस्करण, दो हज़ार चौबीस तक का पूरा संस्करण है। और यह एक मास्टर वीडियो आएगा जिसमें हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्न के सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि एक सौ पाँच से एक सौ चालीस पेज नंबर में दिया हुआ है। तो आइए वहाँ पे चलते हैं और इसे हम लोग पूरा का पूरा करने वाले हैं, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला आपका। तो इसमें जितने भी प्रश्न हैं, यहाँ पे आठ सौ कुछ प्रश्न हैं, वो सारे के सारे हम लोग करने वाले हैं। बस आपसे अनुरोध है कि आप लोग वीडियो में बने रहे, पूरा देखें। और ये करीब तीन घंटे का वीडियो रहेगा, तो आप लोग इसे पूरा देखें और अपने करंट अफेयर की तैयारी को और सुदृढ़ करें। तो मिलते हैं आपसे वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है। तो वही चलते हैं करंट अफेयर के अपनी इस पूरे सीरीज में मास्टर वीडियो रहेगा जो तीन घंटे का रहेगा, तो आप लोग पूरे वीडियो बने रहें और इसे, इस वीडियो का लाभ उठाएं। जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel geography for you में। इसमें हम लोग करंट अफेयर करने वाले हैं, स्पीडी करंट अफेयर है। देखिए फरवरी दो हज़ार तेईस से लेकर एक जनवरी दो हज़ार चौबीस तक का पूरा का पूरा करंट अफेयर है और इसका हम लोग क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पीछे दिए हुए हैं सारे करने वाले हैं। अड़तीसवां नंबर सेक्शन एक सौ पाँच से एक सौ चालीस नंबर पेज नंबर है। तो आइए इसे हम लोग करते हैं, मगर इसे शुरू करने से पहले बस आपसे यही अनुरोध रहेगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत आवश्यकता है। तो यहाँ पे हमारा सेक्शन आ गया वस्तुनिष्ठ करंट अफेयर का। तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके सारे प्रश्न करने वाले, जितने भी प्रश्न इसमें दिए हुए हैं आठ सौ साढ़े आठ सौ प्रश्न हैं, सारे के सारे हम लोग करने वाले। तो आप लोग से बस ये अनुरोध है कि आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और डेली वीडियो आएगा तो आप लोग डेली का डेली मतलब वीडियो देखिएगा तो आपको करंट अफेयर बहुत लाभ होगा। इससे आपको बी एस एस सी या फिर कोई अन्य परीक्षा जिसमें करंट अफेयर की अहम भूमिका रहती है उसमें यह काफ़ी लाभदायक आपके लिए होने वाली है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। शुरू करने से पहले फिर से आपसे ये अनुरोध करूंगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं कि आपको हमारी यह चैनल कैसे लगी, हमारी यह पहल आपको कैसे लग रही है। वीडियो को लाइक करें और कमेंट जरूर बताएं कि आपको कैसे लग रही है और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए पहला प्रश्न शुरू करते हैं। पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस समारोह दो हज़ार चौबीस के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो यह है इमैनुअल मैक्रो। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह दो हज़ार चौबीस के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो ए ऑप्शन इमैनुअल मैक्रो। साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार तेईस में किस उपन्यासकार को उपन्यास रेक्यूम इन रागा जानकी हेतु अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार मिला? तो यह नीलम शरण गौर। साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार तेईस में किस उपन्यासकार को उपन्यास रेक्यूम इन रागा जानकी हेतु अंग्रेजी भाषा का पुरस्कार मिला? तो यह सी ऑप्शन नीलम शरण गौर। किस क्रिकेट टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह हरियाणा। किस क्रिकेट टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह हरियाणा। किस टीम ने पुरुष अंडर नाइनटीन एशिया कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह बांग्लादेश। किस टीम ने पुरुष अंडर नाइनटीन एशिया कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो बांग्लादेश। चौबीस दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए की खरीद खरीदे जाने वाले आईपीएल इतिहास में अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने? तो यह मिचेल स्टार्क ऑस्ट्रेलिया। चौबीस पॉइंट सात पाँच करोड़ रुपए में खरीदे जाने वाले आईपीएल इतिहास में अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने? तो यह Mitchell Starc Australia. Miss India USA दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो यह है रिजुली मैनी।
मिस इंडिया 2023, मिस इंडिया यूएस 2023 का खिताब किसने जीता? तो बी ऑप्शन रिजुल मैनी। हाल ही में किस लेखक या लेखिका को व्यास सम्मान 2023 मिला है? तो है पुष्पा भारती। हाल ही में किस लेखक या लेखिका को व्यास सम्मान 2023 मिला है? तो यह डी ऑप्शन पुष्पा भारती। किस देश की महिला क्रिकेटर नाहिरा अख्तर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह बांग्लादेश। किस देश की महिला क्रिकेटर नाहिरा अख्तर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह है बांग्लादेश। किस पुरुष क्रिकेटर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह है ट्रेविड, ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया। किस पुरुष क्रिकेटर को नवंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो B option Travis Head Australia. Siachen में तैनात होने वाली प्रथम महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? तो यह है गौ-, गीतिका कौल। सियाचिन में तैनात होने वाली प्रथम महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? तो यह है सी ऑप्शन गीतिका कौल। भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद आईसीएफआरई की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? तो यह है कंचन देवी। भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं, एवं शिक्षा परिषद आईसीएफआरई की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कंचन देवी। एक दिसंबर को किस राज्य ने अपना इकसठवां स्थापना दिवस मनाया? तो यह है नागालैंड। एक दिसंबर को किस राज्य ने अपना इकसठवां स्थापना दिवस मनाया? तो सी ऑप्शन नागालैंड। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में किस उपन्या-, उपन्यासकार को उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए हिंदी भाषा का पुरस्कार मिला? तो यह है संजीव। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में किस उपन्यासकार को उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए हिंदी भाषा का पुरस्कार मिला? तो ए ऑप्शन हो जाएगा संजीव। भारत की पहली महिला सशस्त्र बल में सहायक डी कैंप एडीसी कौन बनी? तो यह है मनीषा पाढ़ी। भारत की पहली महिला सशस्त्र बल में सहायक डी कैंप एडीसी कौन बनी? तो यह है बी ऑप्शन मनीषा पाढ़ी। एक दिसंबर को बीएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो यह है ए ऑप्शन उनसठवां। एक दिसंबर को बीएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उनसठवां। भारत की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर कौन बनी है? तो यह है सी ऑप्शन दिशा नायक। भारत की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर कौन बनी है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा दिशा नायक। किस देश ने, किस देश की टेनिस टीम ने डेविड, डेविस कप 2023 का खिताब जीता? तो यह है डी ऑप्शन इटली। किस देश की टेनिस टीम ने डेविस कप 2023 का खिताब जीता? तो डी ऑप्शन हो जाएगा इटली। किस देश के अंक अंकोरवाट मंदिर को दुनिया का आठवां अजूबा के रूप में घोषित किया गया? तो यह कंबोडिया। किस देश के अंकोरवाट मंदिर को दुनिया के आठवें अजूबे के रूप में घोषित किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कंबोडिया। छब्बीस नवंबर एनसीसी का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो यह पचहत्तरवां। छब्बीस नवंबर एनसीसी को कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा पचहत्तरवां। किस एशियाई देश को वर्ष 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन आईएसओ का अध्यक्ष बनाया गया? तो यह भारत। किस एशियाई देश को वर्ष 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन आईएसओ का अध्यक्ष बनाया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा भारत। हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात की? तो यह है गल्फ ऑफ अडेन। हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात की? तो ए ऑप्शन हो जाएगा gulf of Aden. Khelo India youth game 2024 कहाँ आयोजित किया गया? तो डी ऑप्शन होगा तमिलनाडु। खेलो इंडिया यूथ गेम 2024 कहाँ आयोजित किया गया? तो D option Tamil Nadu. F I H player of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो यह Hardik Singh. F I H player of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो ए ऑप्शन होगा हार्दिक सिंह। किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो यह है मोहम्मद शमी। किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो बी ऑप्शन मोहम्मद शमी। पच्चीसवां प्रश्न, पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? तो यह है तेरह हज़ार करोड़। पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए? तो तेरह हज़ार करोड़। भूमि राशि पोर्टल किस मंत्रालय की एक पहल है? तो यह है सी ऑप्शन सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय। भूमि राशि पोर्टल किस मंत्रालय की एक पहल है? तो सी ऑप्शन सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। हाल ही में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किसने जीता? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर। हाल ही में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किसने जीता? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर। राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपोर्टिंग पोर्टल को किसने लॉन्च किया? तो यह है डी ऑप्शन प्रहलाद जोशी। राष्ट्रीय भूविज्ञान डेटा रिपोर्टिंग पोर्टल को किसने लॉन्च किया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा प्रहलाद जोशी। भारत ने किस क्षेत्र में अपने पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान की शुरुआत की? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आर्कटिक क्षेत्र। भारत ने किस क्षेत्र में अपने पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान की शुरुआत की? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आर्कटिक क्षेत्र। किसे हाल ही में भूटान के प्रतिष्ठित national order of the merit gold medal से सम्मानित किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पूनम खेत्रपाल सिंह। किससे हाल ही में भूटान के प्रतिष्ठित national order of merit gold medal से सम्मानित किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पूनम खेत्रपाल सिंह। हाल ही में किस बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर बोर्ड इश्यू के जरिए चौहत्तर सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाए हैं? तो डी ऑप्शन हो जाएगा H D F C bank. हाल ही में किस बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर बोर्ड बॉन्ड इशू कर इशू के जरिए चौहत्तर सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाए हैं? तो यह H D F C bank. Major Dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ए और बी दोनों मतलब चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दो हज़ार तेईस से किसे सम्मानित किया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा ए और बी दोनों मतलब चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी। आईपीएल इतिहास के दुनिया सब दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने पैट कमिंस को किस टीम ने खरीदा? तो यह है सनराइजर्स हैदराबाद। आईपीएल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने पैट कमिंस को किस टीम ने खरीदा? तो यह है ए ऑप्शन सनराइजर्स हैदराबाद। पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक हासिल किया? तो यह हरियाणा। पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक हासिल किया? तो यह बी ऑप्शन हरियाणा। छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो यह रमन सिंह। छत्तीसगढ़ विधानसभा का अध्यक्ष कौन है? तो यह रमन सिंह। पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर सर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किस शहर में किया? तो यह वाराणसी। पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर सर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किस शहर में किया? तो बी ऑप्शन वाराणसी। हाल ही में किस देश के शासक के निधन के बाद भारत सरकार ने एक दिन में राजकीय शोक की घोषणा की? तो यह है कुवैत। हाल ही में किस देश के शासक के निधन के बाद भारत सरकार ने एक दिन के राजकीय शोक की घोषणा की? तो यह कुवैत। टेस्ट क्रिकेट में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बने? तो यह नाथन लियोन। टेस्ट क्रिकेट में 500 या उससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बने हैं? तो यह ए ऑप्शन नाथन लियोन। इजरायली ने किसे भारत में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया? तो यह रूबेन अजार। इजरायली ने किसे भारत में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया? तो यह सी ऑप्शन रूबेन अजार। किस भारतीय ने हाल ही में अंटार्कटिका में सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर सफल चढ़ाई की? तो यह शेख हसन खान। किस भारतीय ने हाल ही में अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट हंसन पर सफल चढ़ाई की? तो यह Sheikh Hasan Khan. IPL team Mumbai Indians के कप्तान किस किसे नियुक्त किया गया? तो यह Hardik Pandya. IPL team Mumbai Indians का कप्तान किसे नियुक्त किया गया? तो D option Hardik Pandya. Fast track fast attack <clears throat> craft INS Tarmauli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया? तो यह Visakhapatnam dockyard. Fast attack craft I INS Tarmauli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया? तो विशाखापट्टनम डॉकयार्ड। बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर को की जर्सी को रिटायर करने की फैसला किया? तो यह एम एस धोनी। बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया? तो यह D option M S Dhoni. United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया? तो यह Antim Panghal. Unite United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया? तो यह डी ऑप्शन अंतिम पंघाल। भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो यह वैशाली रमेश बाबू। भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो ए ऑप्शन हो जाएगा वैशाली रमेश बाबू। तिरुवल्लुवर तिरुवल्लुवर को समर्पित प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? तो यह फ्रांस में। तिरुवल्लुवर को समर्पित प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? तो फ्रांस में, बी ऑप्शन। सैंतालीस नंबर प्रश्न, साल 2023 में गूगल के टॉप 10 ट्रेडिंग एथलीटों की लिस्ट में इकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन बने हैं? तो सी ऑप्शन होगा शुभमन गिल। साल 2023 के गूगल के टॉप 10 ट्रेंडिंग एथलीटों की लिस्ट में इकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन बने हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा शुभमन गिल। टीएमसी के किस सांसद को संसद के शीतकालीन सत्र की शोष शेष अवधि तथा राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया? तो यह है नुसरत जहां रूही। टीएमसी के किस सांसद को संसद के शीतकालीन सत्र की शेष अवधि तथा राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया? तो यह ए ऑप्शन नुसरत जहां रूही। किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया? तो यह है डी ऑप्शन नितिन सहानी। किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा नितिन सहानी। समुदाय समुदायों के नेतृत्व समुदायों को नेतृत्व कर नेतृत्व करने दो विषय के साथ एक दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो यह विश्व एड्स दिवस। समुदायों को नेतृत्व करने दो विषय के साथ एक दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा विश्व एड्स दिवस। सियाचिन ग्लेशियर को ऑपरेशन पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला मेडिकल ऑफिसर कौन बनी? तो यह फातिमा वसीम। सियाचिन ग्लेशियर के ऑपरेशन पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला मेडिकल ऑफिसर कौन बनी? तो ए ऑप्शन हो जाएगा फातिमा वसीम। किस अभिनेता को इटली के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republican से सम्मानित किया गया? तो यह है कबीर बेदी। किस अभिनेता को इटली के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republic से सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन होगा कबीर बेदी। अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 से किस देश की एनजीओ को सम्मानित किया गया? तो यह है अफगानिस्तान। अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 से किस देश के एनजीओ को सम्मानित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा अफगानिस्तान। गेंद के लिहाज से टी ट्वेंटी में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो यह सूर्यकुमार यादव। गेंद के लिहाज से टी ट्वेंटी में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो सी ऑप्शन सूर्यकुमार यादव। आईएमएफ ने अर्थ अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए श्रीलंका को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान करेगा? तो तीन सौ सैंतीस मिलियन। आईएमएफ ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए श्रीलंका को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान करेगा? तो तीन सौ सैंतीस million. Padmapani life time achievement award से किसे दिया जाएगा? तो यह Javed Akhtar. Padmapani life time achievement award से किसे दिया जाएगा? तो B option Javed Akhtar. International anti corruption champion के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा Nikhil Dey. International anti corruption champion के रूप में किसे नामित किया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा निखिल डे। वार्षिक शार अमरताला तोग्या महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो यह अरुणाचल प्रदेश। वार्षिक शार अमरतला तोग्या महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो यह है Arunachal Pradesh. Global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह A option New Delhi. Global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा नई दिल्ली।
संयुक्त सैन्य अभ्यास बिनवैक्स 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? तो यह है वियतनाम। संयुक्त सैन्य अभ्यास बिनवैक्स 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? तो ए बी ऑप्शन हो जाएगा वियतनाम। विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉइस ऑफ यूथ पहले किसे पहले किसने शुरू की है? तो यह नरेंद्र मोदी। विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉइस ऑफ यूथ पहल किसने शुरू की है? तो यह Narendra Modi. World association of in investment pro promotion agency का विश्व निवेश सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो यह सी ऑप्शन नई Delhi. World association of investment promotion agency का विश्व निवेश सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो सी ऑप्शन होगा New Delhi. Climate change performance index 2023 में भारत का रैंक क्या है? तो यह है सातवां। <clears throat> क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत का रैंक क्या है? तो बी ऑप्शन डी ऑप्शन सातवां। हाल ही में जारी ग्लोबल पॉल्यूशन रैंकिंग में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो यह सी ऑप्शन लाहौर। हाल ही में जारी ग्लोबल पॉल्यूशन रैंकिंग में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो सी ऑप्शन रहेगा लाहौर। गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फ़ाबेट का कौन सा एडवांस्ड एआई मॉडल लॉन्च किया? तो यह है जेमिनी जेमिनी। गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फ़ाबेट ने कौन सा एडवांस्ड एआई मॉडल लॉन्च किया है? तो बी ऑप्शन रहेगा जेमिनी। जयपुर वैक्स म्यूजियम में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो यह doctor B R Ambedkar. Jaipur wax museum में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो ए ऑप्शन रहेगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर। किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय के अतिरिक्त प्रभार है दिया गया? तो यह अर्जुन मुंडा। किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया? तो बी ऑप्शन अर्जुन मुंडा। किसे टाइम मैगजीन द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा टेलर स्विफ्ट। किसे टाइम मैगजीन द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है? तो सी ऑप्शन टेलर स्विफ्ट। किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को के अमृत सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा गुजरात। किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को के अमृत अमृत सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया? तो सी ऑप्शन होगा गुजरात। नासा के मार्स रोवर को ऑपरेशन ऑपरेट करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो यह अक्षता कृष्णमूर्ति। नासा के मार्स रोवर को ऑपरेट करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो सी ऑप्शन अक्षता कृष्णमूर्ति। हाल ही में टाइम मैगजीन ने किसे सीआईओ ऑफ द ईयर चुना है? तो यह सैम ऑल्टमैन। हाल ही में टाइम मैगजीन ने किसे सीईओ ऑफ द ईयर चुना है? तो यह सैम अल्टमैन। किस बैंक <clears throat> ने सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन विकास बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किया? तो यह भारतीय स्टेट बैंक। किस बैंक ने सोल सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किया है? तो ये ऑप्शन भारतीय स्टेट बैंक।
किस देश में के मेरापी ज्वालामुखी में हाल ही में विस्फोट हुआ? तो यह इंडोनेशिया। किस देश में के मेरापी ज्वालामुखी में हाल ही में विस्फोट हुआ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा इंडोनेशिया। मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट किस मंत्रालय से संबंधित है? तो यह ए ऑप्शन सांस्कृतिक मंत्रालय। मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट किस मंत्रालय से संबंधित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा संस्कृति मंत्रालय। पहले सर्वेक्षण पोत बृहद संधा संधायक को भारतीय नौसेना को सौंपा गया, इसके निर्माण निर्माण किस इसका निर्माण किसने किया? तो यह है D option Garden Reach Ship Build and Engineering Kolkata. पहले सर्वेक्षण पोत बृहद संघायक को भारतीय नौसेना को सौंपा गया, इसका निर्माण किसने किया? तो डी ऑप्शन है Garden Reach Ship Build Ship Builders and Engineering Kolkata. छः दिसंबर को Bharat Ratna doctor B R Ambedkar का कौन सा महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया? तो यह छियासीवां। छः दिसंबर को Bharat Ratna doctor B R Ambedkar का कौन सा महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा छियासीवां। प्रोफेसर कबड्डी लॉन की पटना पटना पायरेट्स टीम का टाइगर टाइटल स्पॉन्सर कौन है? तो यह बिहार सरकार। Pro kabaddi league sorry pro kabaddi league की पटना पायरेट्स टीम का टाइटल स्पॉन्सर कौन है? तो यह बिहार सरकार। भारतीय मूल के किस उपन्यासकार को सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान से सम्मानित किया गया? तो यह मीरा चंद। <clears throat> भारतीय मूल के किस उपन्यासकार को सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान से सम्मानित किया गया? तो यह बी ऑप्शन मीरा चंद। किस केंद्रीय मंत्री ने कार्डियो कार्डियो पल्मोन पल्मोनरी रेसिटेशन सीपीआर पर राष्ट्रव्यापी जन जागरूकता अभियान शुरू किया? तो यह डॉक्टर मनसुख मंडाविया। किस केंद्रीय मंत्री ने कार्डियो पल्मोनरी रेसिटेश रेसिस्टेंस सीपीआर पर राष्ट्रव्यापी जन जागरूकता अभियान शुरू किया गया? तो यह डॉक्टर मनसुख मंडाविया। हाल ही में भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी? तो यह है वैशाली रमेश बाबू। हाल ही में भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी? तो सी ऑप्शन वैशाली रमेश बाबू। दुनिया के पहले पोर्टेबल हॉटस्पॉट का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह डी ऑप्शन गुरुग्राम। दुनिया के पहले पोर्टेबल हॉटस्पॉट का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो डी ऑप्शन गुरुग्राम। समृद्धि कन समृद्धि कनक्लेव नामक डीपटेक स्टार्टअप प्रोत्साहन अभियान कहाँ शुरू किया गया? तो यह आईआईटी रोपड़। थोड़ा सा प्रिंटिंग में थोड़ा सा ये धुंधलापन आ रहा है, इसलिए पढ़ने में दिक्कत हो रहा है, तो आप लोग इससे चिंता मत कीजिए, बाकी सब सही है, आप लोग आराम से वीडियो देखते रहिए। समृद्धि कॉन्क्लेव नामक डीपटेक स्टार्टअप प्रोत्साहन अभियान कहाँ शुरू किया गया? तो यह आईआईटी रोपड़।
इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए भारत को फिर से चुना गया, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो यह है लंदन। इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए भारत को फिर से चुना गया, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो यह है लंदन में। भारतीय रेलवे ने रेल पटरियों पर हाथियों में होने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के लिए कौन सी तकनीक पेश की है? तो यह है गजराज सुरक्षा। भारतीय रेलवे ने रेल पटरियों पर हाथियों में होने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के लिए कौन सी तकनीक पेश की है? तो यह है गजराज सुरक्षा, बी ऑप्शन। कॉप अट्ठाईस समिट का आयोजन कहाँ किया गया? तो दुबई में। कॉप अट्ठाईस समिट का आयोजन कहाँ किया गया? तो दुबई में। हाल ही में हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? तो नागालैंड। हाल ही में हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? तो नागालैंड। पीएम मोदी ने दस हजार दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो देवघर में। पीएम मोदी ने दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया? तो देवघर में। सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीता? तो यह है बी ऑप्शन पंजाब। सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीता? तो B option Punjab. Expo दो हज़ार तीस वर्ल्ड फेयर का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो यह है रियाद। एक्सपो दो हज़ार तीस वर्ल्ड फेयर का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो डी ऑप्शन रियाद। किस हॉलीवुड अभिनेता को Satyajit Ray lifetime achievement award से सम्मानित किया गया? तो यह है माइकल डगलस। किस हॉलीवुड अभिनेता को Satyajit Ray lifetime achievement award से सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन माइकल डगलस। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गरीब कल्याण खाद्यान्न कार्यक्रम को कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया है? तो यह पाँच वर्ष। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गरीब कल्याण खाद्यान्न कार्यक्रम को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया? तो पाँच वर्ष। भारत के पहले दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र की शुरुआत किस राज्य में की जाएगी? तो यह है उत्तर प्रदेश। भारत की पहली दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र किस की शुरुआत किस राज्य में की जाएगी? तो यह सी ऑप्शन उत्तर प्रदेश में। चालीसवें कोस्ट गार्ड कमांड कमांडरों का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो यह ए ऑप्शन नई दिल्ली। चालीसवें कोस्ट गार्ड कमांडरों का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ए ऑप्शन नई दिल्ली। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए अफ्रीकी क्षेत्र में किस टीम ने क्वालिफाई किया? तो यह युगांडा। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए अफ्रीकी क्षेत्र की किस टीम ने क्वालिफाई किया है? तो बी ऑप्शन युगांडा। चक्रवात माइक्रॉन को किस देश के ने नाम दिया? तो यह सी ऑप्शन म्यांमार। चक्रवात माइक्रॉन को किस देश ने नाम दिया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा म्यांमार। हेल्थ केयर संरचना में उत्कृष्ट योगदान के लिए P R S I national award से किसे सम्मानित किया गया? तो यह सुगंध सुगंती दूर सुद सुदराज। हेल्थ केयर संचार में उत्कृष्ट योगदान के लिए P R S I national award से किसे सम्मानित किया गया? तो यह सुगंती सुदराज। यौन अपराधों से जुड़े मामलों के लिए बने फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट को अगली कितने वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी गई है? तो यह तीन वर्ष।
यौन अपराधों से जुड़े मामलों के लिए बने फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट को अगले कितने वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी गई है? तो सी बी ऑप्शन तीन वर्ष। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभारंभ किया गया तो सी ऑप्शन उज्ज्वला। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभांकर क्या है? तो यह है सी ऑप्शन उज्ज्वला। किसे हाल ही में दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेट टीम के तीनों फॉर्मेट का कप्तान बनाया गया? तो यह डी ऑप्शन लॉरा वोल्वार्ड। किसे हाल ही में दक्षिण अफ्रीका की महिला टीम, महिला क्रिकेट टीम के तीनों फॉर्मेट का कप्तान बनाया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा लॉरा वेलवार्ड। शोधकर्ताओं ने हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में एक नई पौधे की प्रजाति की खोज की है? तो यह कलकड मंडनथुराई टाइगर रिजर्व। शोधकर्ताओं ने हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में एक नई पौधे की प्रजाति की खोज की? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कलकड़ मंदन मंडनथुराई टाइगर रिजर्व। किस भाषा के लेखक पेरुमल मुरुगन पेरुमल मुरुगन ने वर्ष 2023 के लिए जेसीबी अवार्ड जीता? तो यह तमिल। किस भाषा के लेखक पेरुमल मुरुगन ने वर्ष 2023 के लिए जेसीबी अवार्ड जीता? तो यह है तमिलनाडु। किस आयरिश लेखक ने उपन्यास पैगंबर सॉन्ग के लिए बुकर पुरस्कार 2023 जीता है? तो यह है डी ऑप्शन पॉल लिंच। किस आयरिश लेखक ने उपन्यास पैगंबर सॉन्ग के लिए बुकर पुरस्कार 2023 जीता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पॉल लिंच। एमी अवार्ड जीतने वाला प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है? तो यह है एकता कपूर। एमी अवार्ड जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी? तो यह है एकता कपूर। किस सुंदरी ने बहत्तरवां मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता? तो यह है से, सेनिल पालसियोन निकारागुआ। किस सुंदरी ने बहत्तरवां मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता? तो सी ऑप्शन हो जाएगा सेनी Sheynnis Palacios. India international film festival में इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता किसने की? तो यह C option Shekhar Kapur. India international film festival में इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता किसने की? तो सी ऑप्शन होगा शेखर कपूर। हाल ही में कौन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा शतक पचास जड़ने वाला खिलाड़ी बने? तो यह विराट कोहली। हाल ही में कौन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा शतक पचास जड़ने वाले खिलाड़ी बने हैं? तो सी ऑप्शन रहेगा विराट कोहली, भारत। ओपन एआई के सीईओ फिर से कौन बने? तो यह है सैम अल्टमैन। ओपन एआई के सीईओ फिर से कौन बने हैं? तो यह सैम अल्टमैन। हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा डायना एडुलजी। हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा डायना एडुलजी।
केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के नए संयुक्त निर्देशक कौन बने हैं? तो यह है बी चंद्रशेखर। केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के नए संयुक्त निर्देशक कौन बने हैं? तो बी ऑप्शन आएगा बी चंद्रशेखर। पॉलिश पेय कंपनी डिक्टाडोर ने दुनिया की पहली एआई सीईओ नियुक्त किया है जिसका नाम है माइका। पॉलिश पेय कंपनी डिक्टाडोर ने दुनिया की पहली एआई सीईओ नियुक्त किया जिसका नाम है माइका। किस महिला क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित का सम्मान मिला? तो यह हेली मैथ्यूज, वेस्ट इंडीज। किस महिला क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month से का सम्मान मिला है? तो C option Hayley Matthews, West Indies. Bharat में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन किसने किया? तो यह सर्बानंद सोनोवाल। हाल ही में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन किसने किया? तो यह सर्बानंद सोनोवाल। नौ नवंबर को भारत के किस राज्य में अपना स्थापना दिवस मनाया? तो यह उत्तराखंड। नौ नवंबर को भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो बी ऑप्शन रहेगा उत्तराखंड। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस देश के साथ किया गया? तो ये डी ऑप्शन रहेगा श्रीलंका। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस राज्य के साथ किया गया? तो डी ऑप्शन रहेगा श्रीलंका। किस टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता? तो यह पंजाब। किस टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता? तो बी ऑप्शन रहेगा पंजाब। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का पंचानवा सदस्य देश कौन बना? तो यह चिली। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का पंचानवा सदस्य देश कौन बना? तो सी ऑप्शन रहेगा चिली। किस हॉकी टीम ने वुमेन्स एशिया कप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता? तो यह भारत। किस हॉकी टीम ने वुमेन्स एशिया कप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता? तो यह है ए ऑप्शन भारत। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी की कौन बने हैं? तो यह है सी ऑप्शन हरिलाल समरिया। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन बने हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा हरिलाल समरिया। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट के कारण आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज बने हैं? तो यह एंजेलो मैथ्यूज श्रीलंका। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट के कारण आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज कौन बने? तो सी ऑप्शन हो जाएगा एंजेलो मैथ्यूज श्रीलंका। किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक पुरस्कार बुक प्राइज दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया? तो यह नंदिनी दास। किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा नंदिनी दास।
बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? तो सी ऑप्शन डॉक्टर जितेंद्र सिंह। वर्ष 2023 के लिए रोहिणी नैमथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह ए ऑप्शन दीनानाथ राजपूत। वर्ष 2023 के लिए रोहिणी नैमथर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा दीनानाथ राजपूत। हाल ही में जारी वर्ष 2023 की हुरून इंडिया परोपकारी सूची में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ? तो यह बी ऑप्शन शिव नदार। हाल ही में जारी वर्ष 2023 की हुरून इंडिया परोपकारी सूची में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा शिव नदार। फीफा फीफा पुरुष पुरुष विश्व कप दो हज़ार चौंतीस की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सऊदी अरब। फीफा पुरुष विश्व कप दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौंतीस की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सऊदी अरब। एक नवंबर 2023 को सात राज्यों और दो केंद्रशासित प्रदेशों की स्थापना दिवस मनाया गया है, जिसमें कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान। एक नवंबर 2023 को सात राज्यों और दो केंद्रशासित प्रदेशों की स्थापना दिवस मनाया गया है, जिसमें कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान। किस महिला फुटबॉलर ने वर्ष 2023 का वैलेन डी और पुरस्कार जीता है? तो यह है एताना बेनमाती। किस महिला फुटबॉलर ने वर्ष 2023 का वैलेन डी और पुरस्कार जीता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा एता, एताना बोनमाती। हाल ही में वर्ल्ड विश्व कप में सबसे तेज शतक 40 बॉल में लगाने वाला बल्लेबाज कौन बना? तो यह ग्लेन मैक्सवेल। हाल ही में वनडे विश्व कप में सबसे तेज शतक 40 बॉल में लगाने वाला बल्लेबाज कौन बना है? तो ग्लेन मैक्सवेल। पंद्रह नवंबर 2023 को किस राज्य की स्थापना दिवस मनाया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा झारखंड। पंद्रह नवंबर 2023 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा राज झारखंड। हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा नेपाल। हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा नेपाल। आईएसआर ने अधिक उपज देने वाली काली मिर्च की किस किस्म को विकसित किया है, उसे क्या नाम दिया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा चंद्रा। आईएसआर ने अधिक उपज देने वाली काली मिर्च को किस की किस्म को विकसित किया है, उसे क्या नाम दिया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा चंद्रा। हाल ही में भारत के महान महो महासर्वेक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यह हितेश कुमार। हाल ही में भारत के महासर्वेक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा हितेश कुमार। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सही सहिष्णुता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा सोलह नवंबर को। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा सोलह नवंबर को। नेशनल मेटल बॉडिट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया था? डॉक्टर देवाशीष भट्टाचार्य को। नेशनल मेटल बिस्टर्ड अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा डॉक्टर देवेश देवाशीष भट्टाचार्य को।
किस पुरुष क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया? तो यह रविचंद्र रचित रविंद्रन, न्यूजीलैंड। किस पुरुष क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन रहेगा रचित रविंद्रन। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस शहर में विद्या समीक्षा केंद्र का उद्घाटन किया? तो यह है शिमला। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस शहर में विद्या समीक्षा केंद्र का उद्घाटन किया है? तो ये ऑप्शन रहेगा Shimla. India US defence acceleration system की पहली निवे, निवेशक बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। India US defence acceleration system की पहली निर्देशक बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा नई दिल्ली में। पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? तो यह डॉक्टर सैयदना मुफद मुफद्दल सैफुद्दीन। भारत के पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने? तो डॉक्टर सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी जिसका हाल ही में निधन हो गया? तो यह फातिमा बीवी। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी जिसका हाल ही में निधन हो गया? तो सी ऑप्शन फातिमा बीबी। महिलाओं की सुरक्षा के लिए किस राज्य ने हाल ही में सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया? तो यह उत्तर प्रदेश। महिलाओं की सुरक्षा के लिए किस राज्य ने हाल ही में सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया? तो यह सी ऑप्शन उत्तर प्रदेश। दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस देश में किया गया? तो यह ए ऑप्शन संयुक्त अरब अमीरात। दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस देश में किया गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त सैन्य अभ्यास ऑस्ट्रेलिया हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया? तो यह है ऑस्ट्रेलिया। संयुक्त सैन्य अभ्यास ऑस्ट्रेलिया हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। बंगाल का ब्रॉड ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो यह सौरव गांगुली। बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो सौरव गांगुली को। प्रतिवर्ष ग्यारह नवंबर को पूरे भारत में किस व्यक्ति के जन्मदिन पर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया था? डॉक्टर मोहम्मद अबुल कलाम आज़ाद। प्रतिवर्ष ग्यारह नवंबर को पूरे भारत में किस व्यक्ति को ज, के जन्मदिन पर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया था? A option Mohammad Abul Kalam Azad. ICC पुरुष अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? तो बी ऑप्शन दक्षिण अफ्रीका। आईसीसी पुरुष अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो बी ऑप्शन दक्षिण अफ्रीका। अगला प्रश्न, यहाँ पे कुछ प्रश्नों में दिक्कत आ गई है, मतलब स्कैन करने में एक पेज में गड़बड़ी आ गई है, जो कि 145 से लेके एक सौ अड़सठ तक का प्रश्न में थोड़ा सा दिक्कत आ गया, एक सौ उनहत्तरवां प्रश्न से फिर से सही हो गया, तो मैं वो आपको बाद में करा दूंगा, अभी यहाँ से ध्यान दीजिए। यहाँ से देखिए, यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो एक सौ उनहत्तरवां प्रश्न है, राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्था ने किस शहर में पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो यह इंदौर। राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान ने किस शहर में पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो बी ऑप्शन इंदौर। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेलों में शीर्ष स्थान किसे हासिल किया है? तो यह ए ऑप्शन महाराष्ट्र। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेलों में शीर्ष स्थान किसने हासिल किया है? तो ए ऑप्शन रहेगा महाराष्ट्र। आठ नवंबर दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में मनाए गए विश्व रेडियोग्राफी दिवस की थीम क्या रखी गई? तो यार B option celebrating patient safety. आठ नवंबर दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में मनाए गए विश्व रेडियोग्राफी दिवस की थीम क्या रखी गई? तो बी ऑप्शन रहेगा celebrating patient safety. One day विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो यार D option Glenn Maxwell. One day विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो डी ऑप्शन हो जाएगा ग्लेन मैक्सवेल। लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम किया? तो यह है सी ऑप्शन नोवाक जोकोविच। लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम किया? तो यह है नोवाक जोकोविच, सी ऑप्शन। किस राज्य ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया? तो यह डी ऑप्शन ब्रुसेल्स। किस राज्य ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा ब्रुसेल्स। कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने किसके साथ मिलकर कृषि चौबीस गुणे सात प्लेटफॉर्म का विकसित किया? तो यह है सी ऑप्शन बागवानी इंस्टीट्यूट। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने किसके साथ मिलकर कृषि चौबीस बटे सात प्लेटफॉर्म को विकसित किया? तो यह बागवानी इंस्टीट्यूट। फीडे महिला ग्रैंड स्विस दो हज़ार तेईस का टाइटल भारत के किस चेस खिलाड़ी ने जीता? तो यह आर वैशाली। फीडे महिला ग्रैंड स्विस दो हज़ार तेईस का टाइटल भारत को भारत के किस चेस खिलाड़ी ने जीता? तो यह है डी ऑप्शन आर वैशाली। दो हज़ार पच्चीस में चौबीसवां एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो यह है सी ऑप्शन बांग्लादेश। दो हज़ार पच्चीस में चौबीसवां एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो सी ऑप्शन है बांग्लादेश। हाल ही में किस क्षेत्र के गेको की एक नई प्रजाति की खोज की गई? तो यह पश्चिम घाट। हाल ही में किस क्षेत्र के गेको की एक नई प्रजाति की खोज की गई? तो ये ऑप्शन हो जाएगा पश्चिमी घाट। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया? तो यह इटली। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा इटली।
वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन है? तो यह है मोहम्मद शमी। वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन है? तो डी ऑप्शन होगा मोहम्मद शमी। चुनाव आयोग ने चुनावी सहायता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय। चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो यह शिक्षा मंत्रालय। एपी एपीडा ने भारतीय कृषि उत्पादकों को निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो यह लुलु हाइपर मार्केट। एपीडा ने भारतीय कृषि उत्पादकों के निर्यातों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो लुलु हाइपर मार्केट। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुष के 50 मीटर राइफल 3P event में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो यह ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल 3P event में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो यह सी ऑप्शन ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। भारत के किस स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो यह है बी ऑप्शन वानखेड़े स्टेडियम। भारत के किस स्टेडियम में महान खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो यह बी ऑप्शन वानखेड़े स्टेडियम। किस देश ने हाल ही में भारतीयों को बिना वीज़ा यात्रा करने की सुविधा दी है? तो यह थाईलैंड। किस देश ने हाल ही में भारतीयों को बिना वीज़ा यात्रा करने की सुविधा दी है? तो यह D option Thailand. Beauty world Middle East 2023 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो यह Dubai. Beauty world Middle East 2023 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो बी ऑप्शन रहेगा दुबई। हाल ही में किस ड्रोन को DGAC से सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है? तो यह थ्रोइट एरोस्पेस सिस्टम थ्रोटल। हाल ही में किस ड्रोन को DGCA से सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ? तो यह थ्रोटल एरोस्पेस सिस्टम। विश्व का पहला AI सेफ्टी सिस्टम किस देश में आयोजित किया गया है? तो यह ब्रिटेन। विश्व का पहला AI सेफ्टी समिट किस देश में आयोजित किया गया है? तो यह है ब्रिटेन। इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने विश्व कप 2023 के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की? तो यह डेविड विली। इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने विश्व कप 2023 के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की? तो सी ऑप्शन होगा डेविड विली। क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है? तो यह है कोलिंस। क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है? तो बी ऑप्शन है कॉलिंस। चौथे एशियाई पैरा खेलों ने भारत में भारत को कुल कितने पदक जीते? तो यह 111। चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो सी ऑप्शन रहेगा 111।
कोलकाता नाइट राइडर्स ने किसे अपना नया मेंटर नियुक्त किया? तो यह है गौतम गंभीर। कोलकाता नाइट राइडर्स ने किसे अपना नया मेंटर नियुक्त किया? तो डी ऑप्शन है गौतम गंभीर। जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हो गया है, वह किस देश के निवासी थे? तो यह है बांग्लादेश। जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हो गया, वह किस देश के निवासी थे? तो D option Bangladesh. Financial Action Task Force ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया? तो यह Albania. Financial Action Task Force ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया? तो यह अल्बानिया। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में बारह जीएसटी सेवा केंद्रों को लॉन्च किया? तो यह गुजरात। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में बारह जीएसटी सेवा केंद्रों को लॉन्च किया? तो यह बी ऑप्शन गुजरात। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय शूटर ने भारत के लिए ग्यारहवां पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया? तो यह मनु मनु भाकर। एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में भारत किस भारतीय शूटर ने भारत के लिए ग्यारहवां पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया? तो यह डी ऑप्शन मनु भाकर। एयरबस ने भारतीय एरोस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया? तो यह आईआईटी कानपुर। एयरबस ने भारतीय एरोस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा IIT Kanpur. India mobile congress के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह बी ऑप्शन नई दिल्ली। इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा नई दिल्ली। केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो यह उत्तराखंड। केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो सी ऑप्शन होगा उत्तराखंड। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ करेंगे? तो यह हरियाणा। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ करेंगे? ये ऑप्शन हो जाएगा हरियाणा। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा इकतीस अक्टूबर। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा इकतीस अक्टूबर। हाल ही में आयोजित एंथोरियम उत्सव किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? तो यह है सी ऑप्शन मिजोरम। हाल ही में आयोजित एंथोरियम उत्सव किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? तो सी ऑप्शन मिजोरम। संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2023 भारत और किस देश के बीच मेघालय स्थित उमरोई छावनी में किया गया? तो यह मलेशिया। संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमो शक्ति 2023 भारत और किस देश के बीच मेघालय स्थित उमरोई छावनी में किया गया? तो यह A option Meghalaya, sorry Malaysia.
हाल ही में चुनाव आयोग ने किस, किसे अपना राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया? तो यह राजकुमार राव। हाल ही में चुनाव आइकन ने किसे अपना राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया? तो सी ऑप्शन राजकुमार राव। जम्मू कश्मीर में रह रहे अवैध विदेशियों की जानकारी के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया? तो यह आर के गोयल। जम्मू कश्मीर में रहने वाले अवैध विदेशियों की जानकारी के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया? तो बी ऑप्शन आर के गोयल। देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रह संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो यह ए ऑप्शन उत्तर प्रदेश। देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ए ऑप्शन रहेगा उत्तर प्रदेश। विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर में सारांश किसने विकसित किया? तो यह सीबीएसई। विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश किसने विकसित किया? तो यह सीबीएसई। हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटन वीज़ा प्रदान किया? तो यह श्रीलंका। हाल ही में किस देश ने भारत को मुफ्त पर्यटन वीज़ा प्रदान किया? तो B option, D option Sri Lanka. I Q air के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो यह दिल्ली। I Q air के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो डी ऑप्शन दिल्ली। जून जूनियर वृक्ष को किस केंद्रीय शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया? तो यह लद्दाख। जूनियर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया? तो ए ऑप्शन लद्दाख। हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ग्रैंड प्रिक्स 2023 खिताब किसने जीता? तो यह मैक्स वर्स्टेपेन। हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता? तो यह है बी ऑप्शन मैक्स वर्स्टेपेन। हाल ही में किस शहर में भारत का पहला nano liquid DAP D I ammonium phosphate fertiliser plant शुरू किया गया? तो यह गांधीनगर, गुजरात। हाल ही में किस शहर में भारत का पहला nano liquid DAP D I ammonium phosphate fertiliser point शुरू किया गया? तो यह सी ऑप्शन गांधीनगर, गुजरात। किस कंपनी द्वारा ऑनलाइन स्कैम से बचने के लिए हाल ही में डॉजी कवच लॉन्च किया गया? तो यह गूगल। <clears throat> किस कंपनी द्वारा ऑनलाइन स्कैम से बचने के लिए हाल ही में डॉजी कवच लॉन्च किया गया? तो यह बी ऑप्शन गूगल। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो यह है गोवा। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो गोवा में। हाल ही में मिलिट्री हॉस्पिटल सर्विस सशस्त्र बल की पहली महिला महानिदेशक डीजीआई कौन बनी? तो यह है साधना सक्सेना नोयर। हाल ही में मिलिट्री हॉस्पिटल सर्विस सशस्त्र बल की पहली महिला महानिदेशक डीजी कौन बनी? तो यह है साधना सक्सेना नायर। यूएन में भारत के नए राजदूत कौन नियुक्त किए गए हैं? तो यह अरिंदम बगाची। यूएन में भारत के नए राजदूत कौन नियुक्त किए गए हैं? तो यह है बी ऑप्शन अरिंदम बगाची बागची।
Global remote work index 2023 में भारत कौन सा स्थान पर है? तो यह चौंसठवां। ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो यह सी ऑप्शन चौबीसवां, सॉरी चौंसठवां। किस पुरुष क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया? तो यह शुभमन गिल, भारत। किस पुरुष क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह बी ऑप्शन शुभमन गिल। प्रतिवर्ष 15 अक्टूबर को दुनिया भर में किस महापुरुष के जन्मदिन पर विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है? तो यह डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। प्रतिवर्ष 15 अक्टूबर को दुनिया भर में किस महापुरुष के जन्मदिन पर विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है? तो यह C option doctor APJ Abdul Kalam. यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया? तो यह है जीना महसा अमीनी। यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया? तो यह A option Jina Mahsa Amini. Global hunger index 2023 में भारत के कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो यह एक सौ ग्यारहवां। ग्लोबल हंगर हंगर इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो यह एक सौ ग्यारहवां। चर्चित उत्सव नदाहब्बा हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? तो यह है सी ऑप्शन कर्नाटक। चर्चित उत्सव नादाहवा हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कर्नाटक। क्लॉडिया क्लॉडिया गोल्डन को किस क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह अर्थशास्त्र। क्लॉडिया गोल्डन को किस क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह डी ऑप्शन अर्थशास्त्र। राजस्थान में तीन नए जिले मालपुरा, सूजा सूजा सुजानगढ़, कुचामन बनाने की घोषणा की के साथ राज्य में जिलों की कुल संख्या कितनी हो गई? तो यह तिरपन। राजस्थान में तीन नए जिले मालपुरा, सुजानगढ़, कुचामन बनाने की घोषणा के साथ राज्य में जिलों की कुल संख्या कितनी हो गई? तो यह तिरपन। Mazagon dock shipyard limited Mumbai द्वारा विकसित विध्वंसक जहाज इम्फाल को किस प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया? तो यह project fifteen B. Mazagon dock ship builders limited Mumbai द्वारा विकसित विद्या विध्वंसक जहाज इम्फाल को किस प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया? तो यह project fifteen B. Asian game 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो यह 107। एशियन गेम 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो यह 107 पदक। आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो यह इक्यानवेवा। आठ अक्टूबर को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो इक्यानवेवा। किस देश के लेखक जॉन ओलाव फॉर्स को साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह है नॉर्वे। किस देश के लेखक जॉन ओलाव फॉर्स को साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह डी ऑप्शन नॉर्वे।
हाल ही में मौगी मौंगी जी फाडेंगी, लुइस ई ब्रास और ओलेस्की आई एकिमोव को किस क्षेत्र में वर्ष दो हज़ार तेईस का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह है रसायन। हाल ही में Moungi G Bawendi, Louis E Brus और अलेक्सी आई एकिमोव को किस क्षेत्र में वर्ष दो हज़ार तेईस का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह रसायन। कनाडा इंडिया फेडरेशन द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित होने वाला प्रथम महिला कौन बनी? तो यह Sudha Murty. Canada India federation द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला कौन बनी? तो यह सुधा मूर्ति। किस पुरुष फुटबॉलर टीम ने सैफ अंडर नाइनटीन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह भारत। किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ अंडर नाइनटीन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो भारत ने। कैटालिन कारिको और डू बस बिस्मैन को किस क्षेत्र के लिए वर्ष दो हज़ार तेईस का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह चिकित्सा। कैटालिन कारिको और डू बिस्मैन को किस क्षेत्र के में वर्ष दो हज़ार तेईस का नोबेल पुरस्कार मिला? तो यह चिकित्सा। हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया जिसका नाम है जीलैंडिया। हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया जिसका नाम है जीलैंडिया। हाल ही में किस देश की क्रिकेट टीम ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में तीन सौ प्लस स्कोर करने वाली पहली टीम बनी? तो यह नेपाल। हाल ही में किस देश की क्रिकेट टीम ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में तीन सौ प्लस स्कोर करने वाली पहली टीम बनी? तो यह नेपाल। ओडिशा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी? तो यह प्रतिमा मालिक। ओडिशा विधानसभा में पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? तो यह डी ऑप्शन प्रतिमा मलिक। वीरांगना दुर्गावती भारत का कौन सा टाइगर रिजर्व <clears throat> बन गया? तो यह है चौवनवा। वीरांगना दुर्गावती भारत का कौन सा टाइगर रिजर्व बन गया? तो सी ऑप्शन चौवनवा। इंडियन मोटरसाइकिल ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाली प्रथम रेसर कौन बने हैं? तो यह है Marco Bezzecchi. Indian motorcycle grand prix जीतने वाले प्रथम रेसर कौन बन गए हैं? तो यह मार्को बेगेची। केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन पार्टनरशिप के लिए सहयोग ज्ञापन पर को मंजूरी दिया? तो यह जापान। केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन पार्टनरशिप के लिए सहयोग ज्ञापन को मंजूरी दी है? तो यह जापान। एशियाई पैरा खेलों के पुरुष डिस्कस थ्रो में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता? तो यह है नीरज यादव। एशियाई पैरा खेलों में के पुरुष डिस्कस थ्रो में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता? तो यह नीरज यादव। बंगाल की खाड़ी में उठने वाले चक्रवात तूफान हामून को किस देश द्वारा नाम दिया गया? तो यह है ईरान। बंगाल की खाड़ी में उठने वाले चक्रवात तूफान हामून को किस देश द्वारा नाम दिया गया? तो यह है ईरान।
किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया? तो यह अशोक गाडगिल। किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया? तो यह Ashok Gadgil. Abu Dhabi Masters badminton 2023 महिला एकल खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता? तो यह Unnati Hooda. Abu Dhabi Masters badminton 2023 महिला एकल खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता? तो यह उन्नति हुड्डा। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेलों का पहला स्वर्ण पदक किस राज्य की महिला बैडमिंटन टीम ने जीता? तो यह असम। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का पहला स्वर्ण पदक किस राज्य की महिला बैडमिंटन टीम ने जीता? तो यह असम। एशियाई पैरा गेम्स 2022 में पुरुषों में high jump T sixty three event में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो यह है शैलेश कुमार। एशियाई पैरा गेम्स 2022 में पुरुष के high jump T sixty three event में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो यह है शैलेश कुमार। ऑपरेशन चक्र द्वितीय किस केंद्रीय एजेंसी द्वारा चलाया गया? तो यह सीबीआई द्वारा। ऑपरेशन चक्र द्वितीय किस केंद्रीय एजेंसी द्वारा चलाया गया? तो बी ऑप्शन सीबीआई द्वारा। हाल ही में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह आरईसी लिमिटेड। हाल ही में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह आरईसी लिमिटेड। भारत की पहली रीजनल रैपिड को क्या नाम दिया गया? तो यह नमो बंदे नमो भारत। भारत की पहली रीजनल रैपिड को क्या नाम दिया गया? तो यह नमो भारत। इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज छब्बीस हज़ार रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो यह विराट कोहली। इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज छब्बीस हज़ार रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो यह विराट कोहली। पंजाब सरकार ने राज्य की पूरी तरह से नक्शा मुक्त नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल शुरू की? तो यह होप इनिशिएटिव। पंजाब सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल शुरू की? तो यह है सी ऑप्शन होप इनिशिएटिव। किस राज्य ने बाघ अभयारण्यों के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल का गठन को मंजूरी दी है? तो यह अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य ने बाघ अभयारण्यों के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल के गठन को मंजूरी दी है? तो यह C option Arunachal Pradesh. PM Narendra Modi किस राज्य में एक पाँच सौ ग्यारह प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्रों की शुरुआत किया है? तो यह महाराष्ट्र। पीएम नरेंद्र मोदी किस राज्य में पाँच सौ ग्यारह प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्रों की शुरुआत किया है? तो यह B option Maharashtra. Mission Chandrayaan तीन पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया? तो यह धर्मेंद्र प्रधान ने। मिशन चंद्रयान तीन पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया? तो बी ऑप्शन धर्मेंद्र प्रधान। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीतने वाले पहले तेलुगु एक्टर कौन बने? तो यह अल्लू अर्जुन। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीतने वाले पहले तेलुगु एक्टर कौन बने? तो सी ऑप्शन अल्लू अर्जुन। केंद्र सरकार ने 2024-25 सत्र के लिए गेहूं के न्यूनतम समर्थन मूल्य को कितने रुपए बढ़ाया? तो यह एक सौ पचास रुपये। केंद्र सरकार ने 2024-25 सत्र के लिए गेहूं के न्यूनतम समर्थन मूल्य को कितने रुपए बढ़ाया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा एक सौ पचास रुपये। बिहार में चौथे कृषि रोड मैप 2023 से 28 को किसने लॉन्च किया? तो यह द्रौपदी मुर्मू। बिहार में चौथे कृषि रोड मैप 2023 से 28 को किसने लॉन्च किया? तो ए ऑप्शन द्रौपदी मुर्मू। किस फिल्म, फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता? तो यह Rocketry the Namo effect, the Nambi effect. किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता? तो यह रॉकेटरी द नम्बी इफेक्ट। <coughs> विदेशी मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो यह वियतनाम। विदेशी मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो यह A option Vietnam. Golden maritime India summit 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो C option Mumbai. Golden maritime India summit 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो सी ऑप्शन मुंबई। रक्षा मंत्रालय ने आईएनएस व्यास के मिड लाइफ अपग्रेड के लिए किसके साथ समझौता किया? तो यह कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। रक्षा मंत्रालय ने आईएनएस व्यास के मिड लाइफ अपग्रेड के साथ किसके साथ समझौता किया? तो यह कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन किस देश में किया गया? तो यह चीन। चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन किस देश में किया गया? तो चीन में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस खेल को 2028 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में शामिल किया है? तो यह उपयुक्त सभी, मतलब स्क्वैश, क्रिकेट और बेसबॉल। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने खेल किस खेल को 2028 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में शामिल किया है? तो यह डी ऑप्शन उपयुक्त सही, मतलब स्क्वैश, बेसबॉल और क्रिकेट। वनडे क्रिकेट इतिहास में 300 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बने? तो यह रोहित शर्मा। वनडे क्रिकेट इतिहास में 300 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बने? तो डी ऑप्शन रोहित शर्मा। हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश के रविन किस देश में रविन्द्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया? तो यह वियतनाम। हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में रविन्द्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया? तो बी ऑप्शन रहेगा वियतनाम। इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाए गए अभियान को क्या नाम दिया गया? तो यह ऑपरेशन अजय। इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाए गए अभियान को क्या नाम दिया गया? तो ऑपरेशन अजय। विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष को एथलीट ऑफ द ईयर के लिए किसे नामित किया? तो यह नीरज चोपड़ा। विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष के एथलीट ऑफ द ईयर के लिए किसे नामित किया गया? तो नीरज चोपड़ा। ने नेशनल ओपन चैंपियनशिप में 100 मीटर का नया नेशनल रिकॉर्ड किसने बनाया? तो यह मणिकांत एच होबलीधर।
नेशनल ओपन चैंपियनशिप में 100 मीटर का नया नेशनल रिकॉर्ड किसने बनाया? तो यह मणिकांत एच होबलीधर। फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 की लिस्ट में शामिल एकमात्र भारतीय पीएसयू कंपनी कौन है? तो यह एनटीपीसी। फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2023 के लिस्ट में शामिल एकमात्र भारतीय पीएसयू कंपनी कौन सी है? तो यह NTPC. G twenty parliament summit speaker summit P twenty का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। G twenty parliament speaker summit P twenty का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा शुरू सेतु बंधन योजना के तहत किस राज्य में सात पुल परियोजनाओं को मंजूरी दी गई? तो यह अरुणाचल प्रदेश। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा शुरू सेतु बंधन योजना के तहत किस राज्य में सात पुल परियोजनाओं को मंजूरी दी गई? तो सी ऑप्शन अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य ने गंगेटिक डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया? तो यह उत्तर प्रदेश। किस राज्य ने गंगेटिक डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया? तो डी ऑप्शन उत्तर प्रदेश। केंद्रीय कैबिनेट ने किस नए स्वायत्त निकाय को के निर्माण को मंजूरी दी? तो यह मेरा युवा भारत। केंद्रीय कैबिनेट कैबिनेट ने किस नए स्वायत्त निकाय के निर्माण को मंजूरी दी? तो यह है बी ऑप्शन मेरा युवा भारत। भारत और तंजानिया में रक्षा सहयोग के लिए कितने वर्षों का रोडमैप तैयार किया गया? तो डी ऑप्शन पाँच साल। भारत और तंजानिया में रक्षा सहयोग के लिए कितने वर्षों का रोडमैप तैयार किया गया? तो डी ऑप्शन पाँच साल। भारत की किस पुरुष युगल जोड़ी ने बी डब्ल्यू एफ रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया? तो यह सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। भारत की किस पुरुष युगल जोड़ी ने बी डब्ल्यू एफ रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया? तो यह है बी ऑप्शन सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। भारत सरकार ने किस वर्ष किस वर्ग के छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा योजना श्रेष्ठ की शुरुआत की? तो यह अनुसूचित जाति। भारत सरकार ने किस वर्ष के छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा योजना श्रेष्ठ की शुरुआत की? तो यह अनुसूचित जाति। तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं दो सौ चौहत्तर प्रश्न के साथ, क्योंकि यह वीडियो काफ़ी लंबा होते जा रहा है। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आगे का सेक्शन हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इसे रेगुलर देखें ताकि आपका करंट अफेयर का रिवीजन बहुत अच्छे से हो सके और एक ही प्रश्न आपसे करंट अफेयर का न छूटे। यहाँ पे हम लोग सारे के सारे प्रश्न करने वाले, जितने भी यहाँ पे प्रश्न आपको दिख रहे हैं सब हम आगे आने वाले वीडियोज़ में करेंगे। 812 प्रश्न है तो हम लोग टोटल का टोटल करने वाले हैं। आप लोग इसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहें और हमारे साथ बने रहें, हमारे वीडियो को देखते रहें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लगी और वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट करें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को देखते रहें।
जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे स्पीडी के करंट अफेयर सीरीज में। इसमें लोग वार्षिकी दो हज़ार चौबीस कर रही है, फरवरी दो हज़ार तेईस से लेकर एक जनवरी दो हज़ार चौबीस तक का पूरा का पूरा वार्षिकी है करंट अफेयर का, और इसमें हम लोग सारे सेक्शन करने वाले हैं। अभी हम लोग क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसमें हम लोगों ने पिछले एक पिछले वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने करीब दो सौ चौहत्तर क्वेश्चन कर लिए थे, और इससे और अभी हम उसका कंटिन्यू आगे बढ़ाएंगे। तो आपसे बस ये अनुरोध है कि आप लोग हमारे साथ बने रहें और इस वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखें और हमारी इस पूरी सीरीज़ को देखें और हमें सपोर्ट करें, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके लोगों तक इस वीडियो को जरूर से ज़रूर पहुंचाएं और वीडियो को लाइक करें। कमेंट बॉक्स आप जरूर बताएं कि आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इसे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज से हम अपना वीडियो लेक्चर। यहाँ पे लास्ट हम लोग किए थे दो सौ चौहत्तर नंबर प्रश्न पे, अभी दो सौ पचहत्तर नंबर प्रश्न से हम लोग शुरू करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। मगर शुरू करने से पहले बस यही अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत आवश्यकता है। आइए शुरू करते हैं। दो सौ पचहत्तर नंबर प्रश्न, संस्कृति मंत्रालय ने विशेष स्वच्छता अभियान थ्री पॉइंट ओ के अंतर्गत स्वच्छता के लिए देश भर में कितने स्थलों को चिन्हित किया है? तो यह चार सौ उनचास। संस्कृति मंत्रालय ने विशेष विशेष स्वच्छता अभियान थ्री पॉइंट ओ के अंतर्गत स्वच्छता के लिए देश भर में कितने स्थलों को चिन्हित किया? तो चार सौ उनचास। इजराइल ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई में क्या कोड नाम दिया? तो यह है operation iron sword iron sword. Israel ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई में क्या कोड नाम दिया है? तो यह है operation iron sword. Hurun India rich list 2023 के अनुसार सबसे अमीर भारतीय कौन है? तो यह Mukesh Ambani. Hurun India rich list 2023 के अनुसार सबसे अमीर भारतीय कौन है? तो यह D option Mukesh Ambani. Asian Games 2023 में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते? तो यह सी ऑप्शन अट्ठाईस गोल्ड मेडल। एशिया गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते? तो सी ऑप्शन अट्ठाईस गोल्ड। सोलहवें कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया? तो यह कोचिन। सोलहवें कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया? तो ए ऑप्शन कोचिन। वर्ष दो हज़ार तेईस का शांति नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह नरगिस मोहम्मदी। वर्ष दो हज़ार तेईस के शांति नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन नरगिस मोहम्मदी। हाल ही में जलवायु परिवर्तन से जुड़े स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर ज्योतिया गुप्ता। हाल ही में जलवायु परिवर्तन से जुड़े स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो D option A option doctor जिनो ज्योतिया जोइता गुप्ता। दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू की जोड़ी ने एशियाई खेलों के किस गेम में स्वर्ण पदक जीता? तो यह स्क्वैश। दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू की जोड़ी ने एशियाई खेलों के किस गेम में स्वर्ण पदक जीता? तो बी ऑप्शन हो जाएगा स्क्वैश में। आईसीसी ने किस क्रिकेट लेजेंड को वनडे विश्व कप 2023 का ग्लोबल एम्बेसडर बनाया है? तो यह बी ऑप्शन सचिन तेंदुलकर। आईसीसी ने किस क्रिकेट लेजेंड को वर्ल्ड दो हज़ार विश्व कप 2023 के बल्लेबाज एम्बेसडर बनाया है? तो बी ऑप्शन सचिन तेंदुलकर।
एशियन गेम्स के इतिहास में जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय महिला एथलीट कौन बनी? तो यह है अन्नू रानी। एशियाई गेम्स के इतिहास में जैवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी? तो A option Annu Rani. Fintech startup Slice को किस बैंक ने में विलय के लिए आरबीआई ने मंजूरी दे दी? तो यह North East Small Finance Bank. Fintech startup Slice को किस बैंक में विलय के लिए आरबीआई ने मंजूरी दे दी? तो यह है C option North East Small Finance Bank. ICC पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने किस मेंटर किसे मेंटर नियुक्त किया? तो यह है अजय जडेजा। आईसीसी पुरुष पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने किसे मेंटर नियुक्त किया? सी ऑप्शन अजय जडेजा। भारत के बाहर डॉक्टर बी आर अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया गया? तो यह है यूएसए। भारत के बाहर डॉक्टर बी आर अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया गया? तो B D option USA. Bharat के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो सी ऑप्शन हैदराबाद। भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो सी ऑप्शन हैदराबाद। विश्व बैंक ने वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या पूर्वानुमान पूर्वानुमान लगाया? तो छः दशमलव तीन जीरो परसेंट। विश्व बैंक ने वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या पूर्वानुमान पूर्वानुमान लगाया? तो बी ऑप्शन छः दशमलव तीन जीरो परसेंट। बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो सी ऑप्शन कैमूर। बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो सी ऑप्शन कैमूर। एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो यह है डी ऑप्शन मनिका बत्रा। एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के बाहर फाइन प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो डी ऑप्शन मनिका बत्रा। भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है? तो यह है सी ऑप्शन फेडरल बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है? तो C option Federal Bank. GST Sahay invoice financing loans platform किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो यह बी ऑप्शन सिडबी। जीएसटी सहाय इनवॉइस फाइनेंस फाइनेंसिंग लोन्स प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सिडबी। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत का क्या रैंक रहा? तो ए ऑप्शन हो जाएगा चालीसवां। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत का क्या रैंक रहा? तो ए ऑप्शन चालीसवां। कौन सी कंपनी भारत में भूकंप चेतावनी सेवा शुरू करने जा रही है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा गूगल। कौन सी कंपनी भारत में भूकंप चेतावनी सेवा शुरू करने जा रही है? तो सी ऑप्शन गूगल। ऑस्कर दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया? तो दो हज़ार अट्ठारह एवरियन एज ए हीरो।
Everyone is a hero. Oscar 2024 के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया? 2018 everyone is a hero. T twenty cricket में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया? तो यह Dipendra Singh Airee. T twenty cricket में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया? तो C option Dipendra Singh Airee. Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा Waheeda Rehman. Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा वहीदा रहमान को। हाल ही में खबरों में रहा झूला घाट सस्पेंशन ब्रिज का संबंध किन दो देशों से है? तो यह भारत और नेपाल। हाल ही में खबरों में रहा झूला घाट सस्पेंशन ब्रिज का संबंध किन दो देशों से है? तो यह भारत और नेपाल। किस शिक्षक को बिहार केसरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यह सी ऑप्शन खान सर। किस शिक्षक को बिहार केसरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सी ऑप्शन खान सर। हाल ही में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता? तो यह है बी ऑप्शन मार्को बेजेंची। हाल ही में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता? तो बी ऑप्शन रहेगा मार्को बेजेंची। एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई? तो यह है शेफाली वर्मा। एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई? तो सी ऑप्शन शेफाली वर्मा। भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य या यूटी में लॉन्च किया गया? तो यह है दिल्ली। भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य या यूटी में लॉन्च किया गया? तो B option Delhi. Asian game 2023 में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता? तो यह है निशानेबाजी। एशियन गेम 2023 ने तो तेईस में भारत ने स्वर्ण पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता? तो सी ऑप्शन निशानेबाजी। बोरलोन फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा स्वाति नायक। बोरलोन फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा स्वाति नायक। 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? तो यह भारतीय तटरक्षक बल। 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सज, सजग का संबंध किससे है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा भारतीय तटरक्षक बल। किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया? तो यह है सी ऑप्शन मध्य प्रदेश। किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया? तो सी ऑप्शन होगा मध्य प्रदेश। क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट में नंबर वन टीम कौन बन गया? तो यह है भारत। क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट के में नंबर वन टीम कौन बन गया? तो सी ऑप्शन रहेगा भारत। आदि गुरु शंकराचार्य की 108 फीट की स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया? तो यह डी ऑप्शन मध्य प्रदेश। आदि गुरु शंकराचार्य की 108 फीट की स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया? तो डी ऑप्शन होगा मध्य प्रदेश। नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्यसभाओं राज्य विधानसभा में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षित किए गए हैं? तो यह तैंतीस परसेंट।
नारी शक्ति वंदना अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा तैंतीस परसेंट। एरिका रॉबिन किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्स की कंटेस्टेंट चुनी गई है? तो यह पाकिस्तान। एरिका रॉबिन्स किस देश के लिए पहले मिस यूनिवर्स की कंटेस्टेंट चुनी गई है? तो डी ऑप्शन पाकिस्तान। किस राज्य का पहला छावड़ा देश का पहला छावड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी? तो यह हरियाणा। किस राज्य की पायल छावड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी? तो बी ऑप्शन रहेगा हरियाणा। हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई? तो यह पंजाब। हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई? तो ए ऑप्शन पंजाब। भारत का पहला लाइफ टाइम लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो सी ऑप्शन गोवा। भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो सी ऑप्शन गोवा। भारत का पहली सोलर सिटी कौन बन गई? तो यह है राज सांची। भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गई? तो C A option Sanchi. International Emmy award पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो यह है Ekta Kapoor. International Emmy award पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो सी ऑप्शन एकता कपूर। काजी फैज ईसा किस देश की उनहत्तरवीं मुख्य न्यायाधीश बनी? तो यह पाकिस्तान। काजी फैज ईसा किस देश की उनतीसवीं मुख्य न्यायाधीश बनी? तो यह पाकिस्तान। किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की? तो यह एयर इंडिया। किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की? तो बी ऑप्शन एयर इंडिया। किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनार ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो यह ब्रिटेन। किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो डी ऑप्शन ब्रिटेन। किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस मनाया गया? तो यह कैंसर। किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है? तो बी ऑप्शन कैंसर। इक्कीस सितंबर दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में मनाया गया विश्व अल्जाइमर दिवस का थीम क्या रखा गया? तो सी ऑप्शन होगा never too early never too late. इक्कीस सितंबर दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में मनाया गया विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई? तो C option never too early never too late. किस महिला क्रिकेटर को अगस्त दो हज़ार तेईस के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह है बी ऑप्शन आर्लिन आर्लिन केली आयरलैंड। किस महिला क्रिकेटर को अगस्त दो हज़ार तेईस के लिए ICC player of the month से सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन रहेगा आर्लिन केली आयरलैंड। अगला प्रश्न, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा गया? तो यह जम्मू कश्मीर। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा गया? तो यह ए ऑप्शन जम्मू कश्मीर। किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थल बना? तो यह कर्नाटक। किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थल बना? तो यह बी ऑप्शन कर्नाटक। भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो यह संविधान सदन। भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो सी ऑप्शन होगा संविधान सदन। किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया? तो सी ऑप्शन होगा शांति निकेतन। किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया? तो सी ऑप्शन होगा शांति निकेतन। सत्रह सितंबर 2023 को केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना की शुरुआत की? तो यह है पीएम विश्वकर्मा योजना। सत्रह सितंबर 2023 को केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना की शुरुआत की? तो बी ऑप्शन पीएम विश्वकर्मा योजना। पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो यह डी ऑप्शन भारत। पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो डी ऑप्शन भारत। पंद्रह सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या रखी गई? तो बी ऑप्शन होगा एम्पावरिंग द नेक्स्ट जनरेशन. पंद्रह सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या रखी गई? तो बी ऑप्शन होगा empowering the next generation. One day Asia cup में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो सी ऑप्शन होगा Ravindra Jadeja. One day Asia cup में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो सी ऑप्शन होगा रविंद्र जडेजा। यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो बी ऑप्शन होगा कोको गॉफ। यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो बी ऑप्शन होगा कोको गॉफ। कितने वैज्ञानिकों ने वर्ष 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया? तो यह सी ऑप्शन बारह। कितने वैज्ञानिकों को वर्ष 2022 के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया? तो सी ऑप्शन होगा बारह। यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ए ऑप्शन हो जाएगा नोवाक जोकोविच। यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ए ऑप्शन होगा नोवाक जोकोविच। किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्थापित किया गया? तो यह ए ऑप्शन बेंगलुरु। किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्थापित किया गया? तो ए ऑप्शन होगा बेंगलुरु। किस, किसे वर्ष 2023 के doctor B G Patel memorial award से सम्मानित किया गया? तो यह है बी ऑप्शन सत्यजीत मजदूर मजुमदार। किसे वर्ष 2023 के लिए doctor V G Patel memorial award से सम्मानित किया गया? तो बी ऑप्शन होगा सत्यजीत मजुमदार। किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता? तो यह ए ऑप्शन प्रवीणा अंजना। किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता? तो ए ऑप्शन होगा प्रवीणा अंजना। किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2023 का खिताब जीता? तो यह B option Mohun Bagan S C S G. किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2023 का खिताब जीता? तो बी ऑप्शन होगा मोहन बगान एस जी। दो सितंबर 2023 को भारत का पहला अब तक का तेईसवां सौर मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ, जिसका नाम है आदित्य एल वन। दो सितंबर 2023 को भारत का पहला और अब तक का तेईसवां सौर मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ, जिसका नाम है आदित्य एल वन। वर्ष दो हज़ार तेईस के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल है? तो डॉक्टर रवि कन्नन आर.
वर्ष दो हज़ार तेईस में रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा C option doctor Ravi Kannan R. Railway board की प्रथम महिला चेयरमैन कौन बनी? तो यह है जय वर्मा सिन्हा। रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरमैन कौन बनी? तो जया वर्मा सिन्हा। पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी? तो यह है गीतिका श्रीवास्तव। पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी? तो Geetika Srivastava. Miss Earth India दो हज़ार तेईस का खिताब किस सुंदरी ने जीता? तो यह है Priyan Sen. Miss Earth India दो हज़ार तेईस का खिताब किस सुंदरी ने जीता? तो सी ऑप्शन हो जाएगा प्रियन सेन। किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की? तो यह डी ऑप्शन भारत। किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की? तो D option Bharat. World athletics championship में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो यह B option Neeraj Chopra. World athletics championship में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो यह बी ऑप्शन नीरज चोपड़ा। जिस स्थान पर चंद्रमा तीन का मून लैंडर उतरा है वह स्थान अब क्या कहलाता है? तो यह शिव शक्ति। जिस स्थान पर चंद्रमा तीन का मून लैंडर उतरा है वह स्थान अब क्या कहलाता है? तो सी ऑप्शन होगा शिव शक्ति। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रमा दो ने अपने पदचिन्ह छोड़े वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? तो यह तिरंगा पॉइंट। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रमा दो ने अपना पदचिन्ह छोड़ा है वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? तो बी ऑप्शन आएगा तिरंगा पॉइंट। पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की? तो यह तेईस अगस्त। पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? तो सी ऑप्शन आएगा तेईस अगस्त को। उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला? तो यह अल्लू अर्जुन। उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला? तो अल्लू अर्जुन को। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस में दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किस शहर को मिला? तो यह इंदौर। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण दो हज़ार तेईस में दस लाख की से अधिक आबादी वाले शहर में पहला स्थान किस शहर को मिला? तो बी ऑप्शन हो जाएगा इंदौर। ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो यह सी ऑप्शन छः। ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो सी ऑप्शन रहेगा छह देश। किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला गया है? तो डी ऑप्शन रहेगा केरल। किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला गया है? तो डी ऑप्शन रहेगा केरल। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता? तो डी ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा अंतिम पंघाल। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत के किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता? तो बी ऑप्शन अंतिम पंघाल। पीएम किसान एआई चैटबॉट किसान ई मित्र को किसने लॉन्च किया? तो यह है Kailash Chaudhary. PM Kisan AI chatbot Kisan e Mitra को किसने लॉन्च किया? तो क्या है B D option Kailash Chaudhary. भारतीय मूल के किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार दो हज़ार तेईस के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया? तो यह है चे, चेतना मारू।
भारतीय मूल की किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? तो यह बी ऑप्शन हो जाएगा चेतना मारू। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सी, सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा एस बी आई लाइफ। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किस घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए आर्टिफिशियल पार्टनरशिप पार्टनर चुना है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा एस बी आई लाइफ। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 21 सितंबर को। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो सी ऑप्शन 21 सितंबर। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितने कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा की गई है? तो यह चार। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितने कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा हुई है? तो बी ऑप्शन होगा चार। भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस को सस्पेंड कर दिया गया? तो यह है डी ऑप्शन कनाडा। भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस को सस्पेंड कर दिया गया? तो D option Canada. ISSF विश्व कप में महिला की 10 मीटर ए, एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? तो यह है एलावेनिल वलारिवान। आईएसएसएफ विश्व कप में महिला के 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? तो सी ऑप्शन हो जाएगा Elavenil Valarivan. Skills on wheels पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? तो यह है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। स्किल ऑन वोल्स पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? तो सी ऑप्शन होगा कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किस किसने किया? तो यह अपूर्व चंद्रा। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया? तो B D D option Apurva Chandra. Yashobhoomi India index India international convention and expo centre का उद्घाटन किस राज्य के शासित प्रदेश में किया गया? तो B D option Delhi. Yashobhoomi India international convention and expo centre का उद्घाटन किस राज्य के शासित प्रदेश में किया गया? तो डी ऑप्शन दिल्ली। नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो यह महाराष्ट्र। नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो सी ऑप्शन महाराष्ट्र। मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो मध्य प्रदेश। मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई? तो C option Madhya Pradesh. Asia cup में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो यह रविंद्र जडेजा। एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो बी ऑप्शन रविंद्र जडेजा। पांचवी राष्ट्रीय वॉलंटियर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? तो यह है महाराष्ट्र। पांचवी राष्ट्रीय वॉलंटियर रग्बी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो A option Maharashtra. Indonesia Masters दो हज़ार तेईस में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? तो यह A option Kiran George. Indonesia Masters दो हज़ार तेईस में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? तो ए ऑप्शन है किरण जॉर्ज। वर्ष दो हज़ार बाईस के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया? तो बारह। वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया? तो सी ऑप्शन बारह। नई दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी के स्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया? तो यह अफ्रीकन यूनियन। नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया? तो B option African Union. G twenty शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष दो हज़ार चौबीस में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो यह ब्राजील। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष दो हज़ार चौबीस में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो डी डी ऑप्शन ब्राजील को। किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया गया? तो यह असम। थोड़ा सा यहाँ पे राइटिंग में प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब प्रिंटिंग है, तो आप लोग इसको नज़रअंदाज करके आगे चलेंगे और सुनते रहेंगे, सुनने से ही याद हो जाएगा आपको, आप टेंशन नहीं लीजिए इसके लिए, बस आगे बढ़ते रहिए हमारे साथ। किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया गया? तो यह सी ऑप्शन असम। हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? तो यह उत्तराखंड। हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूर नई नीति को मंजूरी दी है? तो यह डी ऑप्शन उत्तराखंड। कौन सा विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को C two C two nine five परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है? तो यह एयरबस। कौन सा विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है? तो यह Airbus. G twenty sustainable financing working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो यह वाराणसी में। G twenty sustainable financing working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये option Varanasi. One day international cricket में सबसे तेज डेढ़ सौ विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर कौन बन गए? तो यह Kuldeep Yadav. One day international cricket में सबसे तेज डेढ़ सौ विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर कौन बन गए? तो D option Kuldeep Yadav. One day international cricket में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हज़ार रन पूरे किए? तो यह है Virat Kohli. One day international cricket में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हज़ार रन पूरे किए हैं? तो यह है C option Virat Kohli. NTPC green energy limited ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए कितने किसके साथ समझौता किया? तो यह है Nayara energy. NTPC green energy limited ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा नायरा एनर्जी। नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया? तो यह डॉक्टर जितेंद्र सिंह। नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया? तो D C option doctor Jitendra Singh. Indonesia Master दो हज़ार तेईस में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? तो यह किरण जॉर्ज।
इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? तो ए ऑप्शन रहेगा Kiran George. SAFF under sixteen championship दो हज़ार तेईस का खिताब किस टीम ने जीता? तो यह भारत। सैफ अंडर सिक्सटीन चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब किस टीम ने जीता? तो A option Bharat. World badminton championship दो हज़ार तेईस में किस किसने कांस्य पदक जीता है? तो यह C option H S Prannoy. World badminton championship दो हज़ार तेईस में किसने कांस्य पदक जीता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा एच एस प्रणय। एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुख की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा इस्तानबुल। एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुख की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो A option Istanbul. Street child cricket विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो C option, D option Chennai. Street child cricket विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो D option Chennai. Exercise bright star दो ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो यह मिस्र। एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो सी ऑप्शन मिस्र। बीसवें एशियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह डी ऑप्शन जकार्ता। बीसवें एशियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो D option Jakarta. G twenty शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस का थीम क्या है? तो यह A A option world one earth one family one future. G twenty शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस का थीम क्या है? तो one earth one family one future. Bharat की पहली सोलर सिटी कौन सी है? तो यह ए ऑप्शन सांची। भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है? तो ए ऑप्शन सांची। उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारत, भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया? तो ए ऑप्शन अमूल। उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया? तो अमूल को। भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया? तो सी ऑप्शन नौ। भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया? तो नौ देशों को। भारत के पहले U P I A T M को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो यह हिटाची पेमेंट सर्विसेज। भारत के पहले U P I A T M को किसने लॉन्च, किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो हिटाची पेटीएम पेमेंट सर्विसेज द्वारा। शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो पचहत्तर। शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो पचहत्तर को। भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या है? तो यह इजराइल, इंद्रजीत, सॉरी इंद्रजाल। भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या है? तो यह इंद्रजाल। चंद्रयान तीन के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिसका हाल ही में निधन हो गया? तो यह एन वलारमथी। चंद्रयान तीन के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो यह एन वलारमथी। पुरुष hockey five S Asia cup का खिताब किसने जीता? तो यह भारत। पुरुष hockey five S Asia cup का खिताब किसने जीता? तो यह Bharat. Zurich diamond league championship दो हज़ार तेईस में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता? तो यह रजत। ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता? तो यह है बी ऑप्शन रजत।
किस राज्य में महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की गई? तो यह कर्नाटक। किस राज्य में महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की गई? तो सी ऑप्शन कर्नाटक। युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप बिल्डर लिमिटेड ने तैयार किया? तो यह है Mazagon dockyard limit dockyard ship builders. युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप बिल्डर लिमिटेड ने तैयार किया? तो यह मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स। किस देश में joint military exercise bright star 23 का आयोजन किया गया? तो यह है मिस्र। किस देश में joint military exercise bright star 23 का आयोजन किया गया? तो यह है मिस्र। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो यह है नीरज चोपड़ा। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो नीरज चोपड़ा। काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो डॉक्टर सोनाली घोष को। काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो डॉक्टर सोनाली घोष को। हाल ही में खबरों में रहा पीएम उषा अभियान का संबंध किससे है? तो शिक्षा मंत्रालय से। हाल ही में खबरों में रहा पीएम उषा अभियान का संबंध किससे है? तो शिक्षा मंत्रालय से। हाल हाल ही किस राज्य ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया? तो यह हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया? तो हिमाचल प्रदेश ने। हाल ही में कहाँ अवस्थित इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्यूलिप गार्डन को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया? तो यह श्रीनगर। हाल ही में कहाँ अवस्थित Indira Gandhi memorial tulip garden को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया? तो श्रीनगर को। हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश कौन बन गया? तो यह भारत। हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश कौन बन गया? तो यह भारत। भारत निर्वाचन आयोग ने किस नेशनल आइकन के रूप में चुना? <clears throat> तो यह है राजकुमार राव। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना? तो D option Rajkummar Rao. National green tribunal के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो यह justice Prakash Srivastava. National green tribunal के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। इसरो ने चंद्रयान तीन मिशन के साथ भेजे गए रोवर का क्या नाम दिया? तो यह है प्रज्ञान। इसरो ने चंद्रयान तीन मिशन के साथ भेजे गए रोवर का क्या नाम दिया? तो यह प्रज्ञान। इंडियन कोस्ट गार्ड में समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो यह फिलीपींस। इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो यह फिलीपींस। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? तो यह रेथा थाविसीन। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? तो यह रेथा थाविसीन। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो यह अस्मिता महिला लीग। खेलो इंडिया महिला लीग के नाम बदलकर क्या रखा गया? तो अस्मिता महिला लीग। ब्रिक्स समूह के पंद्रहवें शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है? तो यह दक्षिण अफ्रीका। ब्रिक्स देश के पंद्रहवें शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के शुभारंभ किस राज्य ने किया? तो यह मध्य प्रदेश। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? तो यह मध्य प्रदेश में।
शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? तो यह आर प्रज्ञानंद। शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बन गए? तो यह आर प्रज्ञानंद। विश्व आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह इंडोनेशिया। विश्व आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो C option Indonesia. Asia junior squash championship के अंडर सेवनटीन कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता? तो यह अनाहत सिंह। एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर सेवनटीन कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता? तो यह अनाहत सिंह ने। हाल ही में किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया? तो यह रतन टाटा। हाल ही में किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया? तो यह सी ऑप्शन रतन टाटा। मुफ्त आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? तो गोवा। मुफ्त आईवीएफ आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया? तो गोवा। सत्यजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने? तो यह हरियाणा। सत्यजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने? तो यह हरियाणा। किस देश ने फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह स्पेन। किस देश ने फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो स्पेन ने। कमल के फूल की नई किस्म नमो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया? तो यह है national botanical research institute Lucknow. कमल के फूल के नई किस्म नमो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया? तो यह national botanical research institute Lucknow. किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रीय चुनाव के लिए क्वालिफाई किया? तो यह थर्मन शानमुगरत्नम। किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए क्वालिफाई किया है? तो यह थर्मन शानमुगरत्नम। भारत ने खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सा रैंक हासिल किया? तो यह दूसरा। भारत ने खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सा रैंक हासिल किया? तो यह दूसरा। पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया जा गया है? तो यह सतहत्तरवां। पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? तो यह बी ऑप्शन सतहत्तरवां। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि data exchange A D E X launch किया गया? तो यह तेलंगाना। हाल ही में किस राज्य द्वारा, किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि data exchange A D E X launch किया गया? तो यह तेलंगाना। हाल ही में किसे हॉकी टीम ने mess men's Asian championship trophy दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह भारत। हाल ही में किस हॉकी टीम ने मेंस एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह भारत। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो यह उद्गम पोर्टल। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो यह उद्गम पोर्टल। हाल ही में किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन कर किया गया? तो यह दुती चंद। हाल ही में किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन किया गया? तो C option Dutee Chand. Eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक कौन बन गया? तो यह है Airtel payment bank. Eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक कौन बन गया? तो यह एयरटेल पेमेंट बैंक। आठ अगस्त दो हज़ार तेईस को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन को कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो यह इक्यासीवां। आठ अगस्त दो हज़ार तेईस को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो यह इक्यासीवां। किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने खेल से संन्यास लेने का ऐलान किया? तो यह क्रिकेट। किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने खेल से संन्यास लेने का ऐलान किया? तो सी ऑप्शन क्रिकेट। भारत के पहले three D printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो यह बेंगलुरु। भारत के पहले three D printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो बेंगलुरु में। अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय कौन बने? तो यह है मोहित कुमार। अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? तो बी ऑप्शन मोहित कुमार। कितने भारतीय युवकों को international young eco hero award 2023 के लिए नामित किया गया? तो यह पाँच। कितने भारतीय युवकों को international young eco hero award 2023 के लिए नामित किया गया? तो डी ऑप्शन रहेगा पाँच। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना केंद्र के नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो यह समुद्र। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र के नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो बी ऑप्शन रहेगा समुद्र। भारत ने इंडिया स्टैक साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो यह त्रिंद्रम, त्रिनिदाद और टोबैगो। भारत ने इंडिया स्टैग साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो यह त्रिनिदाद एंड टोबैगो। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट का विस्तार को मंजूरी दी है? तो यह चौदह हज़ार नौ सौ तीन करोड़। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट को विस्तार को मंजूरी दी है? तो चौदह हज़ार नौ सौ तीन करोड़। भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह वाराणसी। भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत युवा बीस शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो B option Varanasi. Graphene aurora programme किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया? तो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मंत्रालय। ग्राफिन ऑरोरा प्रोग्राम किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया? तो यह इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मंत्रालय। किस राज्य में एहेला कार्यक्रम एहेल्प कार्यक्रम की शुरुआत की गई? तो यह गुजरात। किस राज्य में अहेल्प कार्यक्रम की शुरुआत की गई? तो गुजरात में। भारत के किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नए तारे की खोज की है? तो यह भारतीय तारा भौतिकी संस्थान।
भारत के संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नए तारे की खोज की है? तो यह ए ऑप्शन भारतीय तारा भौतिकी संस्थान। जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया गया? तो यह नई दिल्ली में। जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया गया? तो सी ऑप्शन रहेगा नई दिल्ली में। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो यह पीएम संग्रहालय और पुस्तकालय। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो पीएम पुस्तकालय और संग्रहालय। राष्ट्रपति के सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कारों को स्वीकृति दी है? तो यह छिहत्तर। राष्ट्रपति ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कारों को स्वीकृति दी है? तो छिहत्तर। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा भेजे जाने वाले भारतीय मिशन का नाम क्या है? तो यह आदित्य एल वन। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा भेजे जाने वाले भारतीय मिशन का नाम क्या है? तो सी ऑप्शन आदित्य एल वन। एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का टाइटल किस देश ने जीता? तो यह भारत। एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का टाइटल किस देश ने जीता? तो ए ऑप्शन रहेगा भारत। किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी में बीस या उससे कम उम्र के भारत के भारत में भारत के लिए सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया? तो यह तिलक वर्मा। किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी में बीस या उससे कम उम्र में भारत के लिए सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया? तो तिलक वर्मा। पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? तो यह अनवरुल हक काकर। पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? तो अनवरुल हक काकर। केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो यह उल्लास। केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो बी ऑप्शन रहेगा उल्लास। वर्ष दो हज़ार तेईस को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया? तो यह नरेंद्र मोदी को। वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया? तो बी ऑप्शन नरेंद्र मोदी को। हाल में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्तीय एजेंसी के उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है? तो यह है निशा वसवाल। हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्त एजेंसी के उप उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है? तो सी ऑप्शन रहेगा निशा वसवाल। किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर केंद्र से राज्य के नाम में परिवर्तन करने का आग्रह किया? तो यह केरल। किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर केंद्र से राज्य के नाम में परिवर्तन करने का आग्रह किया है? तो यह Kerala. Reserve bank of India ने यूपीआई लाइट के लिए पेमेंट लिमिटेड बढ़ाकर पेमेंट लिमिट बढ़ाकर कितना करने का प्रस्ताव दिया? तो यह पचास। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यूपीआई लाइट के लिए पेमेंट लिमिट बढ़ाकर कितने करने का प्रस्ताव दिया? तो यह पचास। पंद्रहवें वार्षिक इंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड में tech startup of the year AI का अवार्ड किसे दिया गया? तो यह जियो हैम हैप्टिक को। पंद्रहवें वित्तीय इंटरप्रायोजन पंद्रहवीं इंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड में tech startup of the year AI का अवार्ड किसे दिया गया है? तो यह जियो हैप्टिक को। एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया गया? तो यह कुडप्पा। एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया गया? तो कुडप्पा में। किस राज्य या यूटी में रजौ, रजौरी चिकरी बुट बुटक्राफ्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो यह जम्मू कश्मीर। किस राज्य या यूटी को रजौरी चिकरी बुटक्राफ्ट को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो जम्मू कश्मीर को। इंटरनेट रेजिलियंस इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है? तो यह छठवां। इंटरनेट रेजिलियंस में भारत का स्थान क्या है? तो छठवां। देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया गया? तो यह मेरी माटी मेरा देश। देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया गया? तो बी ऑप्शन होगा मेरा माटी मेरा देश। किस राज्य की विधानसभा ने हाल ही में समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव पास किया? तो यह केरल। किस राज्य की विधानसभा ने हाल ही में समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव पास किया? तो केरल। टी ट्वेंटी क्रिकेट के अर्धशतक जड़ने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय भारतीय कौन बने? तो यह Tilak Varma. T twenty cricket में अर्धशतक जड़ने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय कौन बने हैं? तो ए ऑप्शन तिलक वर्मा। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का टाइटल क्या है? तो यह हल्ला बोल। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा एशियाई खेलों में भारत भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का टाइटल क्या है? तो यह सी ऑप्शन हल्ला बोल। पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2023 में किस जोड़ी ने S L three S L four श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता? तो यह है प्रमोद भगत और Sukant Kadam. Para badminton international 2023 में किस जोड़ी ने एस एल तीन और एस एल चार श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता? तो यह प्रमोद भगत और सुकांत कदम। केंद्रीय मंत्रालय केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गांवों में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए कितने रुपए मंजूर किए हैं? तो यह एक दशमलव तीन नौ लाख करोड़। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत प्रोजेक्ट भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गांवों में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए कितने रुपए मंजूरी किए हैं? तो यह एक दशमलव तीन नौ लाख करोड़। हाल ही में लोकसभा सचिवालय ने किस नेता की लोकसभा सदस्यता बहाल कर दी है? तो यह राहुल गांधी। हाल ही में लोकसभा सचिवालय ने किस नेता की लोकसभा सदस्यता बहाल कर दी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा राहुल गांधी। किस भारतीय खिलाड़ी ने स्पेन में महिला टेनिस डाइकोट स्पर्धा में युगल खिताब जीता? तो यह प्रार्थना थोम्बारे। किस भारतीय खिलाड़ी ने स्पेन में महिला टेनिस डाइकोट स्पर्धा में युगल खिताब जीता? तो यह ए ऑप्शन प्रार्थना थोम्बारे। कौन सी भारतीय सबसे कम उम्र में तीरंदाजी में विश्व चैंपियन बनी है? तो यह अदिति स्वामी। कौन सी भारतीय सबसे कम उम्र में तीरंदाजी में विश्व चैंपियन बनी है? तो D option Aditi Swami. Amrit Bharat station योजना के तहत देश में देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा? तो यह 508। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा? तो सी ऑप्शन आठ, पाँच सौ आठ। भारत का नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गया है? तो यह गुकेश डी। भारत का नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गया है? तो C option Gukesh D. Study in India portal संयुक्त रूप से किसने लॉन्च किया? तो यह है एस जयशंकर और धर्मेंद्र प्रधान। स्टडी इन इंडिया संयुक्त पोर्टल पोर्टल संयुक्त रूप से किसने लॉन्च किया? तो एस एस जयशंकर और धर्मेंद्र प्रधान ने। मोबाइल एप्लीकेशन राजमार्ग यात्रा किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो यह एन एच आई के द्वारा, N H A I. Mobile application Rajmarg Yatra किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा एन एच ए आई। हाल ही में डी जी सी ए ने ड्रोन ट्रेनिंग के लिए कितने रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को मंजूरी दी है? तो यह तिरसठ। हाल ही में डी जी सी ए ने ड्रोन ट्रेनिंग के लिए कितने रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को मंजूरी दी है? तो यह तिरसठ। नया सवेरा योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा। नया सवेरा योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? तो यह है अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा। आकाश मिसाइल के पहले रेडियो फ्रिक्वेंसी स्पीकर सीकर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो भारतीय डायनेमिक्स लिमिटेड द्वारा। आकाश मिसाइल के पहले रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो भारत भारत डायनेमिक्स लिमिटेड द्वारा। दूरसंचार के क्षेत्र में सहयोग स्थापित करने के लिए ट्राई ने किसके साथ समझौता किया है? तो यह सी डॉट के साथ। दूरसंचार के क्षेत्र में सहयोग स्थापित करने के लिए ट्राई ने किसके साथ समझौता किया है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सी डॉट के साथ। आयरलैंड के दौरे के लिए भारतीय टी ट्वेंटी टीम के कप्तान किसे बनाया गया? तो यह है जसप्रीत बुमराह। आयरलैंड के दौरे के लिए भारतीय टी ट्वेंटी का कप्तान किसे बनाया गया? तो बी ऑप्शन होगा जसप्रीत बुमराह को। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो यह गांधीनगर। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो बी ऑप्शन होगा गांधीनगर में। हाल ही में किस फार्मूला वन खिलाड़ी ने बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल लगाकर लगातार आठवीं बार जीता है? तो यह मैक्स वेस्टेपन। हाल ही में किस फार्मूला वन खिलाड़ी ने बेल्जियम में ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल लगातार आठवीं बार जीता है? तो यह मैक्स वेस्टापेन। इसरो ने किस देश के साथ सैटेलाइट को के साथ सैटेलाइट को P S L V C fifty six rocket के साथ लॉन्च किया? तो यह सिंगापुर। इसरो ने किस देश के साथ सैटेलाइट को P S L V C fifty six rocket से लॉन्च किया? तो यह सिंगापुर। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में किस भारतीय ने दस मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता? तो यह ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर।
वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम में किस भारतीय ने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता? तो यह ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो यह मैसूर में। भारत के जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो यह मैसूर में। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर कौन बना? तो यह Bengaluru. World cities culture forum का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर कौन बना? तो बेंगलुरु बना। भारत में बाघों की आबादी का वार्षिक अनुमानित वृद्धि दर कितनी है? तो यह छः दशमलव एक परसेंट। भारत में बाघों की आबादी का वार्षिक अनुमानित वृद्धि दर कितनी है? तो छः दशमलव एक परसेंट। किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह निशा बिश्वाल। किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्य मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह निशा बिश्वाल। श्रीलंका एथलेटिक्स राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भारत के कुल कितने पदक जीते हैं? तो यह चौदह। श्रीलंका एथलेटिक्स राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो चौदह। जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया? तो उत्तम सिंह को। जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो उधम सिंह को। हाल ही में किस अफ्रीकी देश ने देश में सेना ने तख्ता पलट कर राष्ट्रपति को पद से हटा दिया? तो यह है नाइजर। हाल ही में किस अफ्रीकी देश में सेना ने तख्ता पलट कर राष्ट्रपति को पद से हटा दिया? तो यह है नाइजर। हेलो समिट दो तेईस और आर सी एस उड़ान फाइव पॉइंट टू का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो यह मध्य प्रदेश। हेली समिट 2023 और आर सी एस उड़ान 5.2 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो मध्य प्रदेश में। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में सात विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने? तो यह है यश यशसरुल जगत इंद्रस इद्रस। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में सात विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने? तो यह सयाजरुल एजाद इद्रास। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज कौन बने? तो यह रविचंद्र अश्विन। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? तो यह रविचंद्र अश्विन। पीएम मोदी गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ किया? तो यह हीरासर में। पीएम मोदी गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ किया? तो यह हीरासर में। केंद्र सरकार ने कितने नए ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे स्थापित करने का फैसले को मंजूरी दी है? तो यह इक्कीस। केंद्र सरकार ने कितने नए ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे स्थापित करने के फैसले को मंजूरी दी है? तो यह इक्कीस। World youth deaf badminton championship में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता? तो यह गौरांशी।
World youth deaf badminton championship में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? तो यह गौरांशी। हाल ही में किस देश के लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाया? तो यह रूस। हाल ही में किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाया? तो यह रूस। कोरिया ओपन में मेंस डबल में स्वर्ण पदक भारत को किस जोड़ी ने जीता? तो यह सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। कोरिया ओपन में मेंस डबल्स का स्वर्ण पदक भारत के किस जोड़ी ने जीता? तो यह सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। अमेरिकी नौसेना का पहला महिला प्रमुख के तौर पर किसे नामित किया गया? तो यह लीसा फ्रैंकेटी। अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख के तौर पर किसे नामित किया गया? तो यह लीसा फ्रैंकेटी। भारत के दूसरे सबसे लंबे समय तक सीएम पद रहने वाले मुख्यमंत्री कौन है? तो यह नवीन पटनायक। भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक सीएम रहने वाले मुख्यमंत्री कौन है? तो यह नवीन पटनायक। तीसरे G twenty digital disaster risk reduction working group की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह है चेन्नई में। तीसरे G twenty disaster risk reduction working group की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह चेन्नई। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो यह आदित्य सामंत। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो यह आदित्य सामंत। हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत बनेगा? तो यह है नई दिल्ली। हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य में राज्य के शासित में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत बनेगा? तो यह नई दिल्ली। सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो यह पचासीवां। सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो यह पचासीवां। कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह छब्बीस जुलाई को। कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो सी ऑप्शन छब्बीस जुलाई। मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंत्रालय की एक पहल है? तो यह ग्रामीण विकास मंत्रालय। मेरी माटी मेरा देश अभियान किस मंत्रालय की एक पहल है? तो बी ऑप्शन है ग्रामीण विकास मंत्रालय। न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो यह राजस्थान। न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो राजस्थान। हाल ही में भारत के विपक्षी दलों की पार्टियों ने वर्ष 2024 के चुनाव के लिए किस नाम का एक गठबंधन बनाया? तो यह इंडिया। हाल ही में भारत की विपक्षी दलों की पार्टियों ने वर्ष 2024 के चुनाव के लिए किस नाम का गठबंधन बनाया? तो इंडिया नाम का। किस भारतीय वैज्ञानिक ने एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो यह थलपल्ली प्रदीप। किस भारतीय वैज्ञानिक को एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो यह थलपल थलपिल प्रदीप। इंटरनेशनल क्रिकेट में 500 मैच खेलने वाले दसवें क्रिकेटर कौन बने हैं? तो यह विराट कोहली। इंटरनेशनल क्रिकेट में 500 मैच खेलने वाले दसवें क्रिकेटर कौन बने हैं? तो बी ऑप्शन विराट कोहली। वर्ष दो हज़ार चौबीस में फिल्म फेयर पुरस्कारों के उनहत्तरवें संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो यह गुजरात। वर्ष दो हज़ार चौबीस के फिल्म फेयर पुरस्कारों के उनहत्तरवें संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो C option Gujarat. Invest India की नई एमडी और सीईओ कौन बनी है? तो यह निवृपति राय।
इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ कौन बनी है? तो निरुपति राय। आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो यह शाहरुख खान। आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो शाहरुख खान को। अमेरिका के इतिहास में शीर्ष नौसैनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो यह लीजा फ्रेंचेटी फ्रैंकचेटी। अमेरिका के इतिहास में शीर्ष नौसेना अधिकारी बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो यह लीजा फ्रेंचेटी। नई दिल्ली में पहले वैश्विक खाद्य नियम नियामक शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो यह मनसुख मंडाविया। नई दिल्ली में पहले वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो मनसुख मंडाविया द्वारा। फ्रांसीसी सरकार द्वारा किस भारतीय संगीतकार को सेवेलियर अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ए ओ बी दोनों, मतलब शशांक सुब्रमण्यम और अरुण साईराम को। फ्रांसीसी सरकार द्वारा किस भारतीय संगीतकार को सेवेलियर अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो शशांक सुब्रमण्यम और अरुण अरुण साईराम को। हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला मैथेन इन, मीथेन ईंधन वाला अंतर्राष्ट्रीय रॉकेट लॉन्च किया? तो यह चीन। हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला मीथेन इंजन वाला अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा चीन। एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया गया? तो यह मालदीव। एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया गया? तो ये ऑप्शन मालदीव। सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के संयुक्त बैठ संयुक्त विकास के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? तो यह जापान। सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के संयुक्त विकास के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया? तो जापान के साथ। किस राज्य की सरकार ने महिलाओं को प्रति माह आर्थिक सहायता देने हेतु गृह लक्ष्मी नामक योजना शुरू की थी? है कर्नाटक। किस राज्य की सरकार ने महिलाओं की को प्रतिमाह आर्थिक सहायता देने के लिए गृह लक्ष्मी नामक योजना शुरू की है? तो कर्नाटक ने। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में छप्पन सौ करोड़ रुपए के नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो यह राजस्थान। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य के छप्पन सौ करोड़ रुपए के नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो राजस्थान। क्यूएस सर्वश्रेष्ठ छात्र शह छात्र शहर 2023 रैंकिंग में कौन सा भारतीय शहर भारत में शीर्ष पर रहा? तो यह मुंबई। क्यूएस सर्वश्रेष्ठ छात्र शहर 2024 रैंकिंग में कौन सा भारतीय शहर भारत में शीर्ष पर रहा? तो यह मुंबई। किस भारतीय कंपनी ने यूनाइटेड किंगडम में global battery cell giga factory स्थापित करने की घोषणा की? तो टाटा सन्स ने। किस भारतीय कंपनी ने यूनाइटेड किंगडम में global battery cell giga factory स्थापित करने की घोषणा की? तो टाटा सन्स ने। विंबलडन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो यह मार्केटा वोडोसोवा ने। विंबलडन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो मार्केटा वोडोसोवा ने। 16 जुलाई 2023 को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो यह पंचानवेवा। सोलह जुलाई 2023 को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो पंचानवेवा।
विंबलडन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो यह है कार्लोस अल्कराज। विंबलडन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो कार्लोस अल्कराज। भारत के किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने कनाडा ओपन का टाइटल जीता है? तो यह लक्ष्मण लक्ष्य सेन। भारत के किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने अपने कनाडा ओपन का टाइटल जीता है? तो यह लक्ष्य सेन। भारत और किस देश ने सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया? तो यह जापान। भारत और किस देश ने सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया? तो जापान। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत तीसरी trade and investment working group की बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? तो यह केवड़िया। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत तीसरी trade and investment working group की बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? तो केवड़िया में। किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता? तो यह आर प्रज्ञानंद। किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता? तो यह आर प्रज्ञानंद। किस भारतीय सरकार, किस राज्य सरकार ने सशक्त महिला ऋण योजना शुरू किया? तो यह हिमाचल प्रदेश। किस राज्य सरकार ने सशक्त महिला ऋण योजना शुरू की है? तो यह हिमाचल प्रदेश। हाल ही में तैरकर नॉर्थ चैनल पार करने वाला सबसे कम उम्र का तैराक कौन बना है? तो यह अंशुमन झिंगरन। हाल ही में तैरकर नॉर्थ चैनल पार करने वाला सबसे कम उम्र का तैराक कौन बना है? तो यह अंशुमन झिंगरंग है, झिंगरन। अमृत महोत्सव एफडी योजना की शुरुआत किस बैंक ने की? तो यह आईडीबीआई बैंक ने। अमृत महोत्सव एफडी योजना की शुरुआत किस बैंक ने की? तो आईडीबीआई बैंक ने। प्रतिवर्ष नेशनल नेशनल नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस तारीख को मनाया गया? तो यह अठारह जुलाई को। प्रतिवर्ष नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस तारीख को मनाया गया? तो अठारह जुलाई को। पीएम मोदी को किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया था? फ्रांस। पीएम मोदी को किस देश ने अपना सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया? तो यह है फ्रांस। अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो बारह जुलाई को। अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? बारह जुलाई को। किस महिला क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मानित सम्मान मिला? तो यह एशले गार्डनर, ऑस्ट्रेलिया। किस महिला क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह एशले गार्डनर, ऑस्ट्रेलिया। दो जुलाई को नाबार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो यह बयालीसवां। दो जुलाई को नाबार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो बयालीसवां। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारतीय पासपोर्ट की रैंक क्या है? तो यह अस्सीवां। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारतीय पासपोर्ट की रैंक क्या है? तो अस्सीवां है। अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो यह दक्षिण कोरिया। अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो दक्षिण कोरिया में। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ नई पीढ़ी के सैन्य उपकरण विकसित करने के लिए समझौता किया? तो यह फ्रांस। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ नई पीढ़ी के सैन्य उपकरण विकसित करने के लिए समझौता किया? तो फ्रांस के साथ। विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहला गैर वरीयता प्राप्त महिला खिलाड़ी कौन बनी? तो यह है मार्गरेटा वोंद्रोसोवा।
विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली पहली गैर वरीयता प्राप्त महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो यहाँ मार्केटा वोंद्रोसोवा। हाल ही में पीएम मोदी ने वीर सर, वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के इंटीग्रेटेड टर्मिनल का उद्घाटन किया। यह किस राज्य के शासित प्रदेश में है? तो यह अंडमान व निकोबार द्वीप समूह पर। हाल ही में पीएम मोदी ने वीर सावरकर इंटीग्रेटेड एयरपोर्ट के इंटरनेशनल एयरपोर्ट के इंटीग्रेटेड टर्मिनल का उद्घाटन किया। किस राज्य के शासित प्रदेश में? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। हाल ही में तीसरी जी ट्वेंटी वित्तीय मंत्री और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह गांधीनगर में। हाल ही में तीसरी जी ट्वेंटी वित्तीय मंत्रालयों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो गांधीनगर में। किस राज्य में हाल ही में चर्चित चाचिन ग्राजिंग उत्सव मनाया गया? तो यह अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य में हाल ही में चाचिन ग्राइजिंग उत्सव मनाया गया? तो अरुणाचल प्रदेश में। किस पुरुष क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह वानिंदु हसरंगा, श्रीलंका। किस पुरुष क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो यह वानिंदु हसरंगा, श्रीलंका। युवा वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप के रि, के रिकवर वर्ग में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो यह पार्थ सालुंगे सालुंखे। युवा वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप के रिकवर वर्ग में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यह पार्थ सालुंखे। विश्व जनसंख्या दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह ग्यारह जुलाई को। विश्व जनसंख्या दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ग्यारह जुलाई को। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो यह के राजरमन। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो के राजारमन। तो पाँच सौ चौवालीस प्रश्न के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो काफ़ी लंबा होता जा रहा है। तो पाँच सौ पैंतालीसवां प्रश्न के साथ हम अगले वीडियो लेक्चर में देखेंगे और उसी में यह समाप्त भी हो जाएगा पूरा का पूरा बुक। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और हमारे चैनल पर नए हैं तो। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इसे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा बार देखें और जितना अधिक बार देखिएगा उतना ही आपका फ़ायदा होगा, उतना ही आपका रिवीजन होगा, तो इससे आपका लाभ है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, शेयर करें इसे अपने सभी दोस्तों के पास जो किसी भी तरह का कंपटीशन एग्जाम दे रहे हों और जिसमें करंट अफेयर की अहम भूमिका रहती हो। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़े रहें। जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस स्पीडी करंट अफेयर सीरीज में। इसमें लोग आज हम लोग का लास्ट वीडियो होगा जिसमें हम लोग सारे क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। पाँच सौ पैंतालीस चौवालीस क्वेश्चन तक हम लोगों ने कर लिए थे, आज हम लोग लास्ट करने वाले हैं। यहाँ पे देखिए एक एक सारा जितना भी टॉपिक यहाँ पे दिया हुआ सब लोग सब का सब हम लोग डील किए हैं।
और यहाँ पे अब हम लोग करंट वस्तुनिष्ठ करंट अफेयर कर रहे हैं, जो भी लास्ट सेक्शन होगा आज। और आज ये पूरा बुक समाप्त हो जाएगा। तो उम्मीद है आप लोग पूरा वीडियो देख रहे होंगे और हमारे साथ जुड़े होंगे। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत आवश्यकता है। और हमारे साथ जुड़े रहें। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इससे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। और इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे लाभान्वित हो सके। और अगर आपके मित्र या कोई भी हैं जो एग्जाम देते हैं करंट या किसी भी तरह की कंपटीशन की तैयारी करते हैं जिसमें करंट अफेयर की अहम भूमिका रहती है, तो उन तक इस वीडियो को जरूर पहुँचा ताकि वह भी इससे लाभान्वित हो सके और अपनी पढ़ाई को और मजबूत कर सके। तो आइए चलते हैं आज हम लोग अपना सेक्शन पे जहाँ पे हम लोग छोड़े थे लास्ट में। हाँ, यहाँ पे आइए हम लोग देखते हैं। ये यहाँ तक हम लोग कर दिए थे 544 क्वेश्चन तक। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने? तो के रंगराजन यहाँ तक हो गया था। आज यहाँ 545 नंबर प्रश्न हम लोग शुरू करने वाले। आइए शुरू करते हैं मिलकर। मगर शुरू करने से पहले फिर से आपसे बस यही अनुरोध रहेगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आइए शुरू करते हैं। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने? तो यह है जस्टिस एस पी शाही। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने? तो जस्टिस एस पी शाही। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया? तो यह है जम्मू और कश्मीर। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया? तो जम्मू और कश्मीर। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए कितने राफेल लड़ाकू विमान की खरीद को मंजूरी दी? तो है छब्बीस। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए कितने लड़ाकू राफेल लड़ाकू विमान की खरीद को मंजूरी दी? तो छब्बीस। पैरा एथलेटिक्स विश्व चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय ने रजत पदक जीता? तो यह निषाद कुमार। पैरा एथलेटिक्स विश्व चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय ने रजत पदक जीता? तो यह निषाद कुमार। किस किसे हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? तो यह अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड। किसे हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्राधिकरण पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? तो अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड। वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 भारत में पहली बार किस शहर में आयोजित किया गया? तो यह नई दिल्ली में। वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 भारत में पहली बार किस शहर में आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में। किस कंपनी ने बीमा के लिए दुनिया का पहला जनरेटिव एआई टूल लॉन्च किया? तो यह सिंप्लीफाई। किस कंपनी ने बीमा के लिए दुनिया का पहला जनरेटिव एआई टूल लॉन्च किया? तो यह सिंप्लीफाई। भारतीय ओलंपिक संघ ने किस रेल रेसलर को एशियाई खेलों के ट्रायल से छूट दे दी? तो यह बजरंग पुनिया। भारतीय ओलंपिक संघ के किस रेसलर को एशियाई खेलों के ट्रायल से छूट दे दी? तो यह बजरंग पुनिया। ऑस्ट्रेलिया के किस शहर ने कॉमनवेल्थ गेम 2026 की मेज़बानी न करने का फैसला लिया? तो यह विक्टोरिया। ऑस्ट्रेलिया के किस शहर ने कॉमनवेल्थ गेम 2026 की मेजबानी न करने का फैसला लिया? तो यह विक्टोरिया। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के तीसरे संस्करण में पहाड़ी या हिमालयी राज्य में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो यह उत्तराखंड। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के तीसरे संस्करण में पहाड़ी या हिमालय राज्य में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो उत्तराखंड। लुथियानिया ने भारत लुथियानिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यह है देवेश उत्तम। लुथियानिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो देवेश उत्तम। एडीबी ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो यह छः दशमलव चार परसेंट। एडीबी ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो छः दशमलव चार परसेंट। हाल ही में किस भारतीय राज्य में हरेला वर्ष हरेला पर्व आयोजित किया गया? तो यह उत्तराखंड। हाल ही में किस भारतीय राज्य में हरेला पर्व आयोजित किया गया? तो उत्तराखंड में। भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट 2023 में भाग लिया? तो यह मंगोलिया। भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट 2023 में भाग लिया? तो यह Mongolia. ISSF shotgun world cup में कितने कांस्य पदक जीता? तो यह Prithviraj Twendiman Trendiman. ISSF shotgun world cup में किसने कांस्य पदक जीता? तो यह पृथ्वीराज ट्रेंडिमन। किसने हाल ही में national multi multi dimensional poverty index जारी किए? तो यह नीति आयोग। किसने हाल ही में national multi dimensional poverty index जारी किए? तो यह है नीति आयोग। हाल ही में किस खेल से संबंधित बांग्लादेशी खिलाड़ी ताइम इकबाल तमीम इकबाल ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लिया? तो यह क्रिकेट। हाल ही में किस खेल के से संबंधित बांग्लादेशी खिलाड़ी तमीम इकबाल ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लिया? तो यह क्रिकेट। एशियाई एथलेटिक्स संघ ने किसे सर्वश्रेष्ठ सदस्य महासंघ के पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो यह भारतीय एथलेटिक्स महासंघ। एशियाई एथलेटिक्स संघ ने किसे सर्वश्रेष्ठ सदस्य महासंघ के पुरस्कार से सम्मानित किया? तो यह भारतीय एथलेटिक्स महासंघ। लॉर्ड हनुमान को किस चैंपियनशिप का आधिकारिक शुभांकर घोषित किया गया? तो यह एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप। लॉर्ड हनुमान को किस चैंपियनशिप का आधिकारिक शुभांकर घोषित किया गया? तो यह एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप। भारत ने किस देश के साथ रुपए की द्विपक्षीय व्यापार की शुरुआत की? तो यह बांग्लादेश। भारत ने किस देश के साथ रुपए के द्विपक्षीय व्यापार की शुरुआत की? तो यह बांग्लादेश। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत को एक देशों में से कौन सा स्थान मिला? तो यह एक सौ छब्बीस। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत को एक देशों में कौन सा स्थान मिला? तो यह एक सौ छब्बीस। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के नौवां स्थायी सदस्य देश कौन बना है? तो यह ईरान। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के नौवां स्थायी देश कौन बना है? तो यह ईरान है। किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई? तो यह देहरादून। किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई? तो देहरादून में। किस पुरुष फुटबॉल टीम ने S A F F championship दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह भारत। किस पुरुष फुटबॉल टीम ने S A F F championship दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह Bharat. G twenty culture working group की बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया? तो यह Hampi. G twenty culture working group की बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया? तो यह हम्पी।
F I H hockey pre league दो हज़ार बाईस तेईस सौजन्य का चैंपियन कौन बना? तो यह Netherland. F I H hockey pro league दो हज़ार बाईस तेईस सीजन का चैंपियन कौन बना? तो नीदरलैंड। आरबीआई ने किससे ऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया? तो यह United India cooperative bank. RBI ने किस ऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया? तो यह United India cooperative bank. Bharat ने इलेक्ट्रो इलेक्टोरल कॉरपोरेशन के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो यह पनामा। भारत ने इलेक्टोरल कॉरपोरेशन के साथ किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो पनामा। ओबिनास ज्वालामुखी किस देश में है जिसके चलते वहां आपातकाल की घोषणा की गई? तो यह पेरू। ओबिनास ज्वालामुखी किस देश में है जिसके चलते वहां आपातकाल की घोषणा की गई? तो पेरू में। किस मंत्रालय ने जीआई एम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट एंगेजमेंट का अवार्ड जीता? तो यह कोयला मंत्रालय। किस मंत्रालय ने जीआईएम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट एंगेजमेंट का अवार्ड जीता? तो यह कोयला मंत्रालय। अनुभवी कलाकारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए संस्कृति मंत्रालय ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो यह केनरा बैंक। अनुभवी कलाकारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए संस्कृति मंत्रालय ने किस बैंक के साथ समझौता किया? तो केनरा बैंक। प्रतिवर्ष पूरे भारत में एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो यह डॉक्टर विद्याचंद राय। प्रतिवर्ष पूरे भारत में एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो डॉक्टर विद्याचंद राय। किस टीम ने एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो यह भारत। किस टीम ने एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस का खिताब जीता? तो भारत। विश्व क्रिकेट में लगातार सौ टेस्ट मैच खेलने वाला प्रथम गेंदबाज कौन बना? तो यह नथन लियोन, ऑस्ट्रेलिया। विश्व क्रिकेट में लगातार सौ टेस्ट मैच खेलने वाला प्रथम गेंदबाज कौन बना? तो यह C option Nathan Lyon, Nathan Lyon, Australia. किस देश ने बढ़ती खाद्य कीमतों से निपटने के लिए आपातकाल की घोषणा की है? तो यह नाइजीरिया। किस देश ने बढ़ती खाद्य कीमतों से निपटने के लिए आपातकाल की घोषणा की? तो यह नाइजीरिया। आईआईटी दिल्ली किस शहर में अपना पहला ग्लोबल कैंपस खोले जा रहा है? तो यह अबू धाबी। आईआईटी दिल्ली ने किस शहर में अपना पहला ग्लोबल कैंपस खोलने जा रहा है? तो अबू धाबी में। भारत के बाहर पहले आईआईटी परिसर की स्थापना किस देश में की जाएगी? तो यह तंजानिया। भारत के बाहर पहले आईआईटी परिसर की स्थापना किस देश में की जाएगी? तो तंजानिया में। विश्व तीरंदाजी तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस के जूनियर मिश्रित टीम कंपाउंड का स्वर्ण पदक किस जोड़ी ने जीता? तो यह प्रियांश प्रियांश और अवनीत कौर। विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में जूनियर मिश्रित टीम कंपाउंड का स्वर्ण पदक किस जोड़ी ने जीता? तो यह प्रियांश और अवनीत कौर। ए I F F पुरुष प्लेयर्स ऑफ द ईयर दो हज़ार तेईस किसे निर्यात किया गया? तो यह लालियूना जुआला चांगते।
ए I F F पुरुष प्लेयर्स ऑफ द ईयर 2023 किसे नामित किया गया था? लाली लाली युआन जुआला चांगस्ते। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है? तो यह आइसलैंड। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है? तो आइसलैंड। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में पुरुष की 800 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो यह आर्यन नेहरा। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में पुरुष की 800 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो यह आयरन आर्यन नेहरा। चर्चित नामदा कला का संबंध किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश से है? तो यह जम्मू कश्मीर। चर्चित नामदा कला का संबंध किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश से? तो जम्मू कश्मीर। राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो यह एस फंगनोन कोन्याक। राज्यसभा के नए उप उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो यह एस फांगनो फांगनोन कोन्याक। अडानी समूह ने कहाँ भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना शुरू की है? तो यह झारखंड। अडानी समूह ने कहाँ भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना शुरू की है? तो झारखंड में। हाल ही में लॉन्च किए गए चंद्रयान तीन मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? तो यह पी वीरा मुथुवेल। हाल ही में लॉन्च किए गए चंद्रयान तीन मिशन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? तो पी वीरा मुथुवेल। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आगामी राज्यसभा चुनाव के लिए किस राज्य से नामांकन किया है? तो यह गुजरात। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आगामी राज्यसभा चुनाव के लिए किस राज्य से नामांकन किया है? तो गुजरात से। इंडियन प्रीमियर लीग का सबसे मूल्यवान प्लेयर फ्रेंचाइजी कौन बना? तो यह Chennai super king. Indian Premier League का सबसे मूल्यवान फ्रेंचाइजी कौन बना है? तो चेन्नई सुपर किंग। किस देश ने गुइलेन बैरे बैरे सिंड्रोम के चलते राष्ट्रीय स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की? तो यह पेरू। किस देश ने गुइलेन बैरे सिंड्रोम के चलते राष्ट्रीय स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है? तो Peru. World shooting para sports world cup में किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता? तो यह Rudransh Khandelwal. World shooting para sports world cup में किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता? तो रुद्रांश खंडेलवाल। शंघाई सहयोग संगठन के तेईसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन किस किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो यह भारत। शंघाई सहयोग संगठन के तेईसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन किस किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो भारत में। भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली खिलाड़ी कौन बनी? तो यह उमा छेत्री। भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली खिलाड़ी कौन बनी? तो उमा छेत्री। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में किस तैराक ने बैकस्ट्रोक स्पर्धा में नया रिकॉर्ड, राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया? तो यह माना पटेल। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में किस तैराक ने बैकस्ट्रोक स्पर्धा में नया रिकॉर्ड बनाया? तो यह माना पटेल। स्वस्थ South Asia football federation championship दो हज़ार तेईस का टाइटल किस देश ने जीता? तो यह Bharat. South Asia football federation championship दो हज़ार तेईस का टाइटल किस देश ने जीता? तो भारत ने। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यह अजीत अगरकर। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अजीत अगरकर को। डीजीसीए ने ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए किसके साथ समझौता किया? तो यह E A S A. D G C A ने ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए किसके साथ समझौता किया? तो ई ए एस ए। नई दिल्ली में भारत सिक्स जी अलायंस को किसने लॉन्च किया? तो यह अश्विनी वैष्णव। नई दिल्ली में भारत सिक्स जी अलायंस को किसने लॉन्च किया? तो अश्विनी वैष्णव। हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो यह एक सौ सत्ताईसवां। हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो एक सौ सत्ताईसवां। दो सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर कौन बने? तो यह है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। दो सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर कौन बने? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो। हाल ही में एशिया चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय तल, तलवारबाज कौन बनी है? तो यह भवानी देवी। हाल ही में एशिया चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज कौन बनी है? तो भवानी देवी। किस खिलाड़ी ने हाल ही में कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता? तो यह मैक्स वर्स्टैपन। किस खिलाड़ी ने हाल ही में कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता? तो मैक्स वर्स्टैपन। भारत ने हाल ही में किस देश को आईएनएस कृपान उपहार में दे दिया? तो यह वियतनाम। भारत ने हाल ही में किस देश को आईएनएस कृपान उपहार में दे दिया? तो वियतनाम। सैफ चैंपियनशिप 2023 में भारतीय फुटबॉल टीम को कप्तान सुनील छेत्री ने हैट्रिक गोल कर पाकिस्तान को चार जीरो से पराजित किया। बताया कि इस वर्ष इस प्रतियोगिता में कौन सा संस्करण था? तो यह चौदहवां संस्करण था। सैफ चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस में भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री ने हैट्रिक गोल कर पाकिस्तान के चार को चार जीरो से पराजित किया। बताया कि इस वर्ष इस परियोजना का कौन सा संस्करण था? तो यह चौदहवां संस्करण था। इक्कीस जुलाई दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? तो यह नौवां। इक्कीस जुलाई दो हज़ार तेईस को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? तो नौवां। हाल ही में कौन अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी? तो यह नुसरत चौधरी। हाल ही में कौन अमेरिका में पहली महिला मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी? तो Nusrat Chaudhary. Canada para badminton international दो तेईस प्रतियोगिता के एकल स्पर्धा में प्रमोद भगत ने कौन सा पदक जीता? तो यह रजत पदक। कनाडा पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल दो हज़ार तेईस प्रतियोगिता में एकल स्पर्धा में प्रमोद भगत ने कौन सा पदक जीता? तो रजत पदक। हाल ही में जर्मन शांति पुरस्कार दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया सलमान रुश्दी। हाल ही में जर्मन शांति पुरस्कार दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया कौन? तो सलमान रुश्दी। यूरोपीय चैंपियनशिप या यूरो 2024 का आयोजन अगले वर्ष कहाँ किया जाएगा, जिसको लेकर हाल ही में इसका शुभांकर टेडी बियर का अनावरण किया गया? तो यह जर्मनी। यूरोपीय चैंपियनशिप या यूरो 2024 का आयोजन अगले वर्ष कहाँ किया जाएगा, जिसको लेकर हाल ही में इसका शुभांकर टेडी बियर का अनावरण किया गया? तो जर्मनी। हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो यह PM memorial museum and library society. हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा? तो PM memorial museum and library society.
हाल ही में भारत ने किस राज्य में गेको मिजोरमेंस मेंसिस नामक उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति खोजी? तो यह मिजोरम। हाल ही में भारत ने किस राज्य में गेको मिजोरमेंसिस नामक उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति खोज की? तो यह मिजोरम में। हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो यह पाकिस्तान। हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय से क्रिकेट से संन्यास लिया? तो यह पाकिस्तान। किस देश ने हाल ही में फुटबॉल का हीरो इंटरकनेक्टेड इंटरकॉन्टिनेंटल कप 2023 जीता? तो यह भारत। किस देश ने हाल ही में फुटबॉल के हीरो इंटर कंटिनेंटल कप 2023 जीता? तो यह भारत। स्पेसएक्स ने किस देश के लिए सतरिया एक नामक एक संचार उपग्रह प्रक्षेपित किया? तो यह इंडोनेशिया। स्पेसएक्स ने किस देश के लिए Satria S A T R I A one नामक एक संचार उपग्रह प्रक्षेपित किया? तो यह इंडोनेशिया। भारत को किस राज्य का सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 का आयोजन किया गया? तो यह गोवा। भारत के किस राष्ट्र में सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 का आयोजन किया गया? तो गोवा में। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य में पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वाले सभी हस्तियों को दस हज़ार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की? तो यह हरियाणा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वाले सभी हस्तियों को दस हज़ार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की? तो यह हरियाणा। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month से सम्मान मिला? तो यह थिपाचा पुथावेंग, थाईलैंड। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी को मई 2023 के लिए आईसीसी प्लेयर मंथ का सम्मान मिला? तो थिपाचा पुथावेंग, थाईलैंड। वह दो हज़ार इक्कीस का गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो यह गीता प्रेस, उत्तर प्रदेश। वह दो हज़ार इक्कीस का गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो गीता प्रेस, उत्तर प्रदेश। मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व कौन होगा? तो यह वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व कौन होगा? तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज की जोड़ी ने इंडोनेशिया ओपन 2023 के मेंस डबल्स में कौन सा पदक जीता? तो यह स्वर्ण पदक। चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज की जोड़ी ने इंडोनेशिया ओपन 2023 में मेंस डबल्स में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक। किस देश की टीम ने स्क्वैश विश्व कप 2023 का खिताब जीता? तो यह मिस्र। किस देश की टीम ने स्क्वैश विश्व कप 2023 का खिताब जीता? तो मिस्र ने। किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता? तो यह है ईगा स्वेतिक। किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता? तो यह ईगा स्वेतिक। हाल ही में भारत और किस देश के बीच बिजली निर्यात पर समझौता किया गया? तो यह नेपाल। हाल ही में भारत और किस देश के बीच बिजली निर्यात पर समझौता किया गया? तो नेपाल। किस देश की सरकार ने हाल ही में अपने कर्मचारियों के लिए wife Y break yoga at office chair नामक एक पहल शुरू की? तो यह भारत। किस देश की सरकार ने हाल ही में अपने कर्मचारियों के लिए Y break yoga at office chair नामक एक पहल की शुरुआत की? तो यह भारत। सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार विश्व भर में सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार किस देश ने वृद्धि की? तो यह चीन। सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार विश्व भर में सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार किस देश ने वृद्धि की? तो यह चीन। पहले ये हिंदू अमेरिकी शिखर सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कैपिटल हिल में किया गया। बताया कि यह कहाँ अवस्थित है? तो यह अमेरिका में। पहले हिंदू अमेरिका शिखर सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कैपिटल हिल में किया गया। यह बताया कहाँ अवस्थित है? तो यह अमेरिका में अवस्थित है। किस राज्य की सुंदर इमारतों और संरचनाओं के लिए उसे अंतर्राष्ट्रीय ग्री ग्रीन एप्पल पुरस्कार के लिए चुना गया? तो यह तेलंगाना। किस राज्य की सुंदर इमारतों और संरचनाओं के लिए उसे अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार के लिए चुना गया? तो यह तेलंगाना। किस राज्य ने हाल ही में अरुण पोल नामक एक ऐप लॉन्च किया? तो यह अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य ने हाल ही में अरुण पोल नामक एक ऐप लॉन्च किया? तो यह अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य ने हाल ही में बिहू कुहू उत्सव मनाया गया? तो यह अरुणाचल प्रदेश। हाल किस राज्य में हाल ही में बिहू कुहू उत्सव मनाया गया? तो अरुणाचल प्रदेश। किस भारतीय अमेरिकी को महिला संबंधी मुद्दों के लिए राजदूत नियुक्त किया गया? तो यह गीता राव गुप्ता। किस भारतीय अमेरिकी को महिला संबंधी मुद्दों के लिए राजदूत नियुक्त किया गया? तो गीता राव गुप्ता को। हाल ही में खबरों में रहा राज महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो यह उड़ीसा। हाल ही में खबरों में रहा राज महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो यह उड़ीसा। किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में ईट राइट स्टेशन के प्रमाण से सम्मानित किया गया? तो यह गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में ईट राइट स्टेशन के प्रमाण प्रमाणन से सम्मानित किया गया? तो गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। राजस्थान के किस शहर में सीएनजी से संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन शुरू की गई? तो यह उदयपुर। राजस्थान के किस शहर से शहर में सीएनजी संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन शुरू की गई? तो यह उदयपुर। किसने हाल ही में वर्ष 2023 का इकबाल मसीहा पुरस्कार जीता? तो यह है ललिता नटराजन। किसे हाल ही में वर्ष 2023 का इकबाल मसीहा पुरस्कार जीता? तो यह ललिता नटराजन। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने हाल ही में पूर्वोत्तर में कहाँ अपना क्षेत्रीय कार्यालय खोला? तो यह कोहिमा, नागालैंड। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने हाल ही में पूर्वोत्तर में कहाँ अपना क्षेत्रीय कार्यालय खोला? तो यह कोहिमा, नागालैंड। कौन सा विश्वविद्यालय दो हज़ार तेईस चौबीस शैक्षणिक स्तर में हिंदू अध्ययन केंद्र स्थापित करेगा? तो यह दिल्ली विश्वविद्यालय। कौन सा विश्वविद्यालय दो हज़ार तेईस चौबीस शैक्षणिक सत्र में हिंदू अध्ययन केंद्र स्थापित करेगा? तो दिल्ली विश्वविद्यालय। कौन सा राज्य हाल ही में स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में शीर्ष पर पहुँच गया? तो यह गुजरात। कौन सा राज्य हाल ही में स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में शीर्ष पर पहुँच गया? तो गुजरात। हाल ही में एडीबी और भारत के किस राज्य में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 130 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो यह हिमाचल प्रदेश। हाल ही में एडीबी और भारत के किस राज्य ने बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 130 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो यह हिमाचल प्रदेश। किस देश ने हाल ही में भारतीय पत्रकारों को देश छोड़ने का आदेश दिया? तो यह चीन।
किस देश ने हाल ही में भारतीय पत्रकारों को देश छोड़ने का आदेश दिया? तो चीन ने। हाल ही में किस शहर की पुलिस ने 14 जून 2023 को नो होर्डिंग डे घोषित किया? तो यह मुंबई। हाल ही में किस शहर की पुलिस ने 14 जून 2023 को नो हॉर्निंग डे घोषित किया? तो मुंबई को। एक रिपोर्ट के अनुसार डिजिटल भुगतान के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर पहुंच गया? तो यह भारत। एक रिपोर्ट के अनुसार डिजिटल भुगतान के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर पहुंच गया? तो भारत। कहाँ में दुनिया के गुप्तचर प्रमुखों की गुप्त बैठक आयोजित हुई? तो यह सिंगापुर। कहाँ में दुनिया के गुप्तचर प्रमुख की गुप्त बैठक आयोजित की गई? तो सिंगापुर में। खबरों में रहा अमचांग वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह असम। खबरों में रहा अमचांग वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो यह असम में। हाल ही में आयोजित एशियन अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में भारत कौन सा स्थान पर रहा? तो यह तीसरे स्थान पर रहा। हाल ही में आयोजित एशियन अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 की पदक तालिका में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो तीसरे स्थान पर। महिला जूनियर एशिया कप हॉकी का खिताब किसने जीता? तो यह भारत ने। महिला जूनियर एशिया कप हॉकी का खिताब किसने जीता? तो भारत ने। कौन सा देश हाल ही में भारत के चौथे सबसे बड़े निवेशक बनकर उभरा है? तो यह यूएसए। कौन सा देश हाल ही में भारत का चौथा सबसे बड़ा निर्देशक निवेशक बनकर उभरा है? तो यह यूएसए, यूएई, सॉरी यूएई। हाल ही में टेनिस के इतिहास में सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाला पुरुष खिलाड़ी कौन बन गया? तो यह नोवाक जोकोविच। हाल ही में टेनिस के इतिहास में सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम खिलाफ खिताब जीतने वाला पुरुष खिलाड़ी कौन बन गया? तो नोवाक जोकोविच। ट्विटर पर 2.5 करोड़ फॉलोवर वाले देश की पहले मुख्यमंत्री कौन बन गया? तो यह योगी आदित्यनाथ। ट्विटर पर अढ़ाई करोड़ फॉलोवर वाले देश का पहले मुख्यमंत्री कौन बन गया? तो Yogi Adityanath. Tata institute of fundamental research TIFR ने हाल ही में किस नाम से एक कार्यक्रम की शुरुआत की? तो है विज्ञान विदुषी। Tata institute of fundamental research TIFR ने हाल ही में किस नाम से एक कार्यक्रम की शुरुआत की? विज्ञान विदुषी। भारत और मालदीव के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स एकु एक्वेरिन का बारहवां संस्करण कहाँ शुरू किया गया? तो यह चौबटिया में। भारत और मालदीव के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स एक्यूवेरिन का बारहवां संस्करण कहाँ शुरू किया गया? तो यह चौबटिया में। हाल ही में एक लाख रुपए प्रति शेयर का आंकड़ा छूने वाला पहला भारतीय स्टॉक कौन बन गया? तो एमआरएफ। हाल ही में एक लाख रुपए प्रति शेयर का आंकड़ा छूने वाला भारत का पहला स्टॉक कौन बन गया? तो एमआरएफ। भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहली गोलमेज संयुक्त बैठक हाल ही में कहाँ आयोजित हुई? तो नई दिल्ली में। भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहली गोलमेज संयुक्त बैठक हाल ही में कहाँ आयोजित हुई? तो नई दिल्ली में। स्टेट ऑफ इंडियन एनवायरनमेंट 2023 इन फिगर रिपोर्ट में पर्यावरण के क्षेत्र में पहला स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ? तो तेलंगाना को। स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट 2023 इन फिगर्स रिपोर्ट का पर्यावरण के क्षेत्र में पहला स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया? तो तेलंगाना ने। किसे हाल ही में भारत के सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब मिला? तो यह है टाटा ग्रुप। किसे हाल ही में भारत का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब मिला? तो टाटा ग्रुप को। हाल ही में जारी पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023-24 के तहत बड़े राज्यों में पहला स्थान किस राज्य को मिला? तो यह केरल को। हाल ही में जारी पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023-24 के तहत बड़े राज्यों में पहला स्थान किस राज्य को मिला? तो केरल को। सागर परिक्रमा के सातवें चरण की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो यह पुरुषोत्तम रूपाला। सागर परिक्रमा के सातवें चरण की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो यह है पुरुषोत्तम रूपाला। जिला सुशासन सूचकांक जारी करने वाला देश का पहला राज्य या यूटी कौन है? तो यह जम्मू कश्मीर। जिला सुशासन सूचकांक जारी करने वाला देश का पहला राज्य या यूटी कौन है? तो जम्मू कश्मीर। हाल ही में किसके द्वारा sustainable green airport mission launch किया गया? तो यह भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। हाल ही में किसके द्वारा sustainable green airport mission launch किया गया? तो यह भारतीय विमान विमानपत्तन प्राधिकरण। किसके द्वारा हाल ही में जूली लद्दाख नामक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया गया? तो यह नौसेना। किसके द्वारा हाल ही में जूली लद्दाख नामक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया गया? तो यह नौसेना। किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो यह नोवाक जोकोविच। किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो यह नोवाक जोकोविच। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता? तो यह ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता? तो यह ऑस्ट्रेलिया। कौन सा भारतीय राज्य हाल ही में खुद की इंटरनेट ब्रांड सेवा ब्रॉड सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य बना? तो यह केरल। कौन सा भारतीय राज्य हाल ही में खुद का इंटरनेट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य बना? तो यह केरल। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे ओवरऑल रैंकिंग में पहला स्थान मिला? तो यह आईआईटी मद्रास। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे ओवरऑल रैंकिंग प्राप्त हुआ? तो यह आईआईटी मद्रास। महाराष्ट्र राज्य के किस जिले का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रखा गया? तो यह अहमदाबाद। अहमदनगर। महाराष्ट्र के किस जिले का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रखा गया? तो यह अहमदनगर। विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यूएमओ की प्रथम महिला महासचिव कौन बनी? तो यह सेलेस्टे साउले साउलो। विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यूएमओ का प्रथम महिला सचिव कौन बनी? तो यह Celeste Saulo. Men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब किसने जीता? तो यह Bharat. Men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब किसने जीता? तो भारत ने। पुणे महाराष्ट्र में आयोजित राष्ट्रीय जूनियर रग्बी बाल बालक प्रतियोगिता में बिहार किस टीम के फाइनल में किस टीम को फाइनल में हराकर चैंपियन बना? तो यह महाराष्ट्र। पुणे महा पुणे महाराष्ट्र में आयोजित राष्ट्रीय जूनियर रग्बी बालक प्रतियोगिता में बिहार किस टीम के को फाइनल में हराकर चैंपियन बना? तो यह महाराष्ट्र को।
भारत के जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत दो दिवसीय विज्ञान ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? तो यह भोपाल। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत दो दिवसीय विज्ञान ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? तो भोपाल में। हाल ही में G twenty digital economy working group की तीसरी बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो यह पुणे में हुई। हाल ही में G twenty digital economy working group की तीसरी बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो पुणे में आयोजित हुई। हाल ही में महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन तमिलनाडु के किस शहर में हुआ? तो यह हुआ महाबलीपुरम। हाल ही में महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन तमिलनाडु के किस शहर में हुआ? तो महाबलीपुरम में। किस देश में एशिया कप 2023 का आयोजन किया जाएगा? तो यह पाकिस्तान और श्रीलंका में। किस देश में एशिया कप 2023 का आयोजन किया जाएगा? तो यह पाकिस्तान और श्रीलंका में। हाल ही में आयोजित चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह मध्य प्रदेश में। हाल ही में आयोजित चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह मध्य प्रदेश को। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जल जेलों का नाम बदलकर सुधार केंद्र किया? तो यह उत्तर प्रदेश। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जेलों का नाम बदलकर सुधार केंद्र किया? तो यह उत्तर प्रदेश। कौन सा राज्य हाल ही में धर्मांतरण विरोधी कानून को समाप्त करेगा? तो यह कर्नाटक। कौन सा राज्य हाल ही में धर्मांतरण कानून विरोधी कानून को समाप्त करेगा? तो यह कर्नाटक। किसने हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीता? तो यह रामचंद्र गुहा। किसने हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीता? तो रामचंद्र गुहा। ब्रिटेन के वरिष्ठ वरिष्ठ राजनयिक जेन मैरियट को किस देश की पहली महिला दूत के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की गई? तो यह पाकिस्तान। ब्रिटेन की वरिष्ठ राजनयिक जेन मैरियट को किस देश की पहली महिला दूत के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की गई? तो यह पाकिस्तान। दो जून 2023 को भारत के किस राज्य में अपना दसवां स्थापना दिवस मनाया? तो यह तेलंगाना। दो जून 2023 को भारत के किस राज्य ने अपना दसवां स्थापना दिवस मनाया? तो यह तेलंगाना। हाल ही में किस देश से संबंधित लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2023 जीता? तो यह है बुल्गारिया। हाल ही में किस देश से संबंधित लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 जीता? तो यह बुल्गारिया। हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना? तो यह केरल। हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना? तो यह केरल। डीआरडीओ द्वारा हाल ही में अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ से किया गया? तो यह उड़ीसा। डीआरडीओ द्वारा हाल ही में अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया गया? तो यह उड़ीसा में। कितने वर्षों के बाद भारत में मिस्र मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता इकहत्तरवां दो हज़ार तेईस का आयोजन किया गया? तो यह सत्ताईस वर्ष बाद। कितने वर्षों बाद भारत में मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता इकहत्तरवां दो हज़ार तेईस का आयोजन किया गया? तो यह सत्ताईस वर्ष। भारत फ्रांस यूएई के बीच संयुक्त समुद्री अभ्यास हल हाल ही में कहाँ आयोजित किया गया? तो यह ओमान की खाड़ी में आयोजित किया गया। भारत फ्रांस यूएई के बीच संयुक्त समुद्री अभ्यास हाल ही में कहाँ आयोजित किया गया? तो ओमान की खाड़ी में आयोजित किया गया।
जर्मनी में आयोजित आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 की पदक सूची में भारत कि, भारत कितने पदक के साथ कौन सा स्थान पर रहा? तो पंद्रह पदक के साथ पहला स्थान। जर्मनी में आयोजित आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 का पदक सूची में भारत कितने पदक के साथ कौन सा स्थान पर रहा? तो पंद्रह पदक के साथ पहला स्थान पर रहा। अरब सागर में उठे बिपरजॉय साइक्लोन का नाम किस देश द्वारा रखा गया? तो यह बांग्लादेश। अरब सागर में उठे बिपरजॉय साइक्लोन का नाम किस देश के द्वारा रखा गया? तो यह बांग्लादेश। किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की? तो यह उत्तर प्रदेश। किस राज्य सरकार ने नंद बाबा नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की? तो यह उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी को हार्वर्ड विश्वविद्यालय हार्वर्ड विश्वविद्यालय के वित्त विभाग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो यह रितु कालरा। निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी को हार्वर्ड विश्वविद्यालय के वित्त विभाग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो यह रितु कालरा। अंतर्राष्ट्रीय सौर सौर गठबंधन आईएसए की स्थायी समिति की आठवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए की स्थायी समिति की आठवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो नई दिल्ली में। हाल ही में जारी राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क 2023 में इंजीनियरिंग संस्थानों की सूची में कौन सा शीर्ष पर रहा? तो यह आईआईटी मद्रास। हाल ही में जारी राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क 2023 में इंजीनियरिंग संस्थानों की सूची में कौन सा शीर्ष पर रहा? तो यह आईआईटी मद्रास। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में कौन चुने गए? तो यह चुने गए डेनिस फ्रांसिस। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में कौन चुने गए? तो यह डेनिस फ्रांसिस। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा किस राज्य में हाल ही में चौदह सौ पचास करोड़ रुपए की चार परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया? तो यह असम। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी द्वारा किस राज्य में हाल ही में चौदह सौ पचास करोड़ रुपए की चार परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया? तो असम में। किनके द्वारा हाल ही में गुजरात में भारत की पहली lithium ion cell manufacturing giga factory स्थापित करने की घोषणा की गई? तो टाटा ग्रुप्स के द्वारा। किनके द्वारा हाल ही में गुजरात में भारत की पहली lithium ion cell manufacturing giga factory स्थापित करने की घोषणा की गई? तो टाटा ग्रुप्स के द्वारा। किस देश के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोषी ने भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को देश का सर्वश्रेष्ठ नागरिक पुरस्कार Grand Order of the Check of the Yellow Star से सम्मानित किया? तो यह सुरनाम, सूरीनाम। किस देश के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोषी ने भारतीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को देश का सर्वश्रेष्ठ नागरिक पुरस्कार Grand Order of the Check Chain of the Yellow Star से सम्मानित किया? तो यह सूरीनाम। पाँच जून दो हज़ार तेईस को विश्व पर्यावरण दिवस का कौन सा वर्षगांठ मनाई गई है? तो यह पचासवां। पाँच जून दो हज़ार तेईस को विश्व पर्यावरण दिवस का कौन सा वर्षगांठ मनाई गई है? तो यह पचासवां है। हाल ही में खेलो इंडिया इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ आयोजित किया गया? तो यह उत्तर प्रदेश में किया गया।
हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ आयोजित किया गया? तो उत्तर प्रदेश में किया गया। किस राज्य का सांची शहर भारत का पहला शहर बनेगा? तो यह मध्य प्रदेश। किस राज्य का सांची शहर भारत का पहला सौर शहर बनेगा? तो यह मध्य प्रदेश। भारत का पहला कार्बन तटस्थ गांव कहाँ विकसित किया जाएगा? तो यह भीमडा भीमबाड़ी महाराष्ट्र में। भारत का पहला कार्बन तटस्थ गांव कहाँ विकसित किया जाएगा? तो भीमबाड़ी महाराष्ट्र में। किस बैंक ने हाल ही में सौ डेज हंड्रेड डेज हंड्रेड पे अभियान शुरू किया? तो यह आरबीआई। किस बैंक ने हाल ही में हंड्रेड डेज हंड्रेड पे अभियान शुरू किया? तो यह आरबीआई। किस देश ने 2030 तक चंद्रमा पर इंसान को भेजने की योजना तैयार की? तो यह चीन। किस देश ने 2030 तक चंद्रमा पर इंसान को भेजने की योजना शुरू की? तो यह चीन ने। हाल ही में भारत और किस देश के बीच अल मोहम्मद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया? तो यह सऊदी अरब। हाल ही में भारत और किस देश के बीच अल मोहम्मद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया? तो सऊदी अरब। किस देश ने हाल ही में वर्ष 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाए जाने का फैसला किया? तो यह नेपाल। किस देश ने हाल ही में वर्ष 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाए जाने का फैसला लिया? तो नेपाल ने। हाल ही में कहाँ अवस्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया? तो यह ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में कहाँ अवस्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया? तो यह ऑस्ट्रेलिया। भारत सरकार ने हाल ही में चक्रवात से प्रभावित किस देश में राहत और बचाव के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया? तो यह म्यांमार। भारत सरकार ने हाल ही में चक्रवात से प्रभावित किस देश में राहत और बचाव के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया? तो म्यांमार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान companion of order of Fiji से सम्मानित किया गया? तो यह फिजी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान companion of order of Fiji से सम्मानित किया गया? तो फिजी का। आईपीएल दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो यह चेन्नई सुपर किंग्स। आईपीएल दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? तो चेन्नई सुपर किंग्स ने। किस राज्य ने प्रधानमंत्री जन धन और योजना का 100 परसेंट कवरेज हासिल किया? तो यह तेलंगाना। किस राज्य ने प्रधानमंत्री जन धन योजना का 100 परसेंट कवरेज हासिल किया? तो तेलंगाना ने। किस देश ने टेफून लॉन्च किया है जो कम दूरी का बैलिस्टिक मिसाइल है? तो यह है तुर्की। किस देश ने टाइफून लॉन्च किया जो कम दूरी का बैलिस्टिक मिसाइल है? तो तुर्की ने। हाल ही में छिहत्तरवां विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह जिनेवा, स्विट्जरलैंड। हाल ही में छिहत्तरवां विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन कहाँ किया गया? तो जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। हाल ही में तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की शुरुआत कहाँ हुई? तो यह उत्तर प्रदेश में। हाल ही में तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की शुरुआत कहाँ हुई? तो उत्तर प्रदेश में हुई। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला कौन बनी? तो यह रायाना बरनावी। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कौन बनी? तो यह रायाना बरनावी। हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह सौरभ गांगुली। हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया? तो सौरभ गांगुली को। प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया? तो बाईस मई को। प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया? तो बाईस मई को। किस टेनिस खिलाड़ी ने इंडियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो यह डैनिल मेदवेदेव। किस टेनिस खिलाड़ी ने इंडियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो यह डैनिल मेदवेदेव। हाल ही में किसे भारतीय सेना के नए master general general sustenance MGS के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह अम, अमरदीप सिंह औज, औजला। हाल ही में किसे भारतीय सेना के नए master general sustenance MSG MGS के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह अमरदीप सिंह औजला। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस ने किरेन किरेन रिजिजू के साथ के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया? तो यह अर्जुन राम मेघवाल। हाल ही में केंद्र सरकार ने किरेन रिजिजू के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया? तो यह अर्जुन राम मेघवाल। हाल ही में सिद्धारमैया किस दक्षिणी राज्य के नए बाईसवें मुख्यमंत्री बने हैं? तो यह कर्नाटक। हाल ही में सिद्धारमैया दक्षिण किस दक्षिणी राज्य के नए बाईसवें मुख्यमंत्री बने हैं? तो यह कर्नाटक के। किस रोग के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष 16 मई को देश भर में एक राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो यह डेंगू। किस रोग के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष 16 मई को देश भर में एक राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो डेंगू। 16 मई 2023 को किस भारतीय राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो यह सिक्किम। 16 मई 2023 को किस भारतीय राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया? तो सिक्किम ने। हाल ही में किसे माइक्रोब्लास्टिक साइट ट्विटर के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह लिंडा याकारिनो। हाल ही में किसे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह लिंडा याकारिनो। आईपीएल में अब अब तक सबसे तेज अर्धशतक तेरह गेंद में लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो यह यशस्वी जायसवाल। आईपीएल में अब तक सबसे तेज अर्धशतक तेरह गेंद लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो यह यशस्वी जायसवाल। फैशन ब्रांड गुची की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो यह आलिया भट्ट। फैशन ब्रांड गुची की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी? तो आलिया भट्ट। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता? तो यह नरुमोल चाइवाई थाईलैंड। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता? नरुमोन चाइवाई थाईलैंड। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता? तो यह फखर जमान पाकिस्तान। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता? फखर जमान पाकिस्तान। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता? तो यह लियोनेल मेसी। हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता? तो लियोनेल मेसी।
हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार 2023 के विजेता की घोषणा हुई है। यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो यह पत्रकारिता में दिया जाता है। हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार 2023 की विजेता की घोषणा हुई है। यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पत्रकारिता में दिया जाता है। हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी शबनीम इस्माइल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो यह दक्षिण अफ्रीका। हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी सब शबनीम इस्माइल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो यह दक्षिण अफ्रीका। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में 180 देशों में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो एक सौ इकसठवां। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में 180 देशों में से कौन सा स्थान भारत का रहा? तो एक सौ इकसठवां। अगला प्रश्न सात सौ उनतीस नंबर, हाल ही में किसे अनंत कुमार दास का स्थान पर बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया? तो यह रजनीश कर्नाटक। हाल ही में किसे अनंत कुमार दास के स्थान पर बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया? तो रजनीश कर्नाटक। प्रतिवर्ष एक मई को किन दो राज्यों की स्थापना दिवस मनाया गया? तो यह महाराष्ट्र और गुजरात। प्रतिवर्ष एक मई को किन दो राज्यों का स्थापना दिवस मनाया गया? तो महाराष्ट्र और गुजरात का। चीन का प्रथम विश्व शतरंज चैंपियनशिप खिलाड़ी कौन बना? तो यह डिंग लिरेन। चीन का प्रथम विश्व शतरंज चैंपियनशिप चैंपियन खिलाड़ी कौन बना? तो यह Ding Liren. Cycling federation of India CFI के नए अध्यक्ष कौन बने? तो यह Pankaj Singh. Cycling federation of India CFI के नए अध्यक्ष कौन बने? तो Pankaj Singh. Filmfare award 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला? तो यह राजकुमार राव। फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला? तो राजकुमार राव। सीमा सड़क संगठन बीआरओ के ने किसे भारत का प्रथम गांव बनाया? तो यह माना उत्तराखंड। सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने किसे भारत का प्रथम गांव बनाया है? तो यह माना उत्तराखंड। किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया? तो यह केरल। किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया? तो यह केरल। कौन सा राज्य हाल ही में राज्य सुशासन नियमन को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बना? तो यह महाराष्ट्र। कौन सा राज्य हाल ही में राज्य सुशासन नियमन को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बना? तो महाराष्ट्र। किस देश ने रिकॉर्ड इकतीसवां रिकॉर्ड तेरहवां बार बैडमिंटन सुदीरमन कप 2023 का खिताब अपने नाम किया? तो यह चीन। किस देश ने रिकॉर्ड तेरहवीं बार बैडमिंटन सुदीरमन कप 2023 का खिताब अपने नाम किया? तो यह चीन। किस प्रेस के रूस ने रूस यूक्रेन युद्ध की अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार 2023 जीता? तो यह न्यूयॉर्क टाइम्स। किस प्रेस ने रूस यूक्रेन युद्ध का अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए प्रतिवर्ष प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार 2023 जीता? तो यह न्यूयॉर्क टाइम्स। जलवायु परिवर्तन पर एक से दो मई 2023 की पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो यह बर्लिन, जर्मनी में।
जलवायु परिवर्तन पर एक से दो मई 2023 को पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो यह बर्लिन, जर्मनी। भारत के किस स्टार खिलाड़ी ने दोहा डायमंड लीग 2023 का खिताब अपने नाम किया? तो यह नीरज चोपड़ा। भारत के किस स्टार खिलाड़ी ने दोहा डायमंड लीग 2023 का खिताब अपने नाम किया? तो ए ऑप्शन नीरज चोपड़ा। तीर्थयात्री को मुफ्त हवाई सेवा यात्रा प्रदान करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन बना? तो यह मध्य प्रदेश। तीर्थयात्रियों को मुफ्त हवाई सेवा यात्रा प्रदान करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन बना? तो यह मध्य प्रदेश है। बीसीसीआई द्वारा किसे हाल ही में इंडियन क्रिकेट टीम का किट स्पॉन्सर घोषित किया गया? तो यह एडिडास। बीसीसीआई द्वारा हाल ही में इंडियन क्रिकेट टीम का किट स्पॉन्सर घोषित किया गया किसे? तो एडिडास को। भारत के किस राज्य में हाल ही में सबसे बड़े स्काईवॉक पुल का उद्घाटन किया गया? तो यह तमिलनाडु। भारत के किस राज्य में हाल ही में सबसे बड़े स्काईवॉक पुल का उद्घाटन किया गया? तो तमिलनाडु में। किस जगह पर अवस्थित हुसैन सागर झील के किनारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो हैदराबाद। किस जगह पर अवस्थित हुसैन सागर झील के किनारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो हैदराबाद। चर्चा में रहा तुलजा भवानी मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? तो यह महाराष्ट्र। चर्चा में रहा तुलजा भवानी मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? तो महाराष्ट्र में। भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने रुपए के नोट की वापसी की घोषणा की है? तो यह 2000। भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने रुपए के नोट की वापसी की घोषणा की है? तो 2000। भारतीय सेना की गुजरात कोर ने हाल ही में किस राज्य में जल राहत नामक संयुक्त बाढ़ राहत अभियानों अभ्यास आयोजित किया? तो यह असम। भारतीय सेना की गुजरात कोर ने हाल ही में किस राज्य में जल राहत नामक संयुक्त सैन्य बाढ़ राहत अभ्यास आयोजित किया? तो यह असम में। टाटा सन के चेयरमैन एस चंद्रशेखर को देश किस देश के सर्वोच्च सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया? तो यह फ्रांस। टाटा सन्स के चेयरमैन एस चंद्रशेखर को किस देश के सर्वोच्च सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया? तो यह फ्रांस। 8 मई 2023 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा भारतीय वायुसेना के पहले विरासत केंद्र की शुरुआत की? तो यह चंडीगढ़। 8 मई 2023 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा भारतीय वायुसेना के पहले विरासत केंद्र की शुरुआत की? तो चंडीगढ़ में। भारतीय नौसेना की एक सबसे पुरानी लैंडिंग पोत का 36 साल की सेवाओं के बाद सेवा मुक्त किया गया। इस पोत का नाम क्या है? तो यह आईएनएस मगर। भारतीय नौसेना के एक सबसे पुराने लैंडिंग पोत का 36 साल के सेवाओं के बाद सेवामुक्त किया गया। इस पोत का नाम क्या है? तो यह आईएनएस मगर। किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन योजना शुरू की गई? तो यह है उत्तराखंड। किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन योजना रोजगार योजना शुरुआत की? तो यह है उत्तराखंड। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन वैश्विक स्वास्थ्य आपातकाल की सब की समाप्त होने की घोषणा कर दी, बताएं कि वह तिथि कौन सी है? तो यह पाँच मई दो हज़ार तेईस। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन वैश्विक स्वास्थ्य आपातकाल को की समाप्त होने की घोषणा कर दी, बताएं कि यह तिथि कौन सी है? तो यह पाँच मई दो हज़ार तेईस को है। हाल ही में राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सबसे अभिनव राज्य का स्थान दिया गया? तो यह कर्नाटक। हाल ही में राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को सबसे अभिनव राज्य का स्थान दिया गया? तो यह कर्नाटक। किसने हाल ही में सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला है? तो यह साजू बालकृष्णन। किसने हाल ही में सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला? तो यह साजू बालकृष्णन। हाल ही में अखिल भारतीय नाट्य परिषद का अध्यक्ष चुने गए हैं कौन? तो प्रशांत दामले। हाल ही में अखिल भारतीय नाट्य परिषद के अध्यक्ष चुने गए कौन? तो प्रशांत दामले। कहाँ हाल ही में उड़ने वाले छिपकली की एक नई प्रजाति मिली है? तो यह मिजोरम। कहाँ हाल ही में उड़ने वाली एक नई छिपकली की प्रजाति मिली है? तो यह मिजोरम। किस बंदरगाह को हाल ही में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए सर्वानंद सोनोवाल से सागर श्रेष्ठ सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यह कोचिन बंदरगाह। किस बंदरगाह को हाल ही में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए सर्वानंद सोनोवाल ने सागर श्रेष्ठ सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यह कोचिन बंदरगाह। हाल ही में कौन सा देश इच्छा मृत्यु को वैध घोषित करने वाला दुनिया का पहला सातवां देश बन गया? तो यह पुर्तगाल। हाल ही में कौन सा देश इच्छा मृत्यु को वैध घोषित करने वाला दुनिया का सातवां देश बन गया? तो यह पुर्तगाल। वाणिज्यिक मंत्रालय के सर्वेक्षण के अनुसार कौन सा देश हाल ही में भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक बन गया? तो यह नीदरलैंड। वना वाणी वाणिज्यिक मंत्रालय के सर्वेक्षण के अनुसार कौन सा देश हाल ही में भारत की तीसरी सबसे बड़ी निर्यातक बन गई है? तो यह नीदरलैंड। बुपला प्रणीत प्रणीत हाल ही में भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर बने, इनका संबंध किस राज्य से है? तो यह तेलंगाना से है। बुपला प्रजीत प्रणीत हाल ही में भारत के बिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, उनका संबंध किस राज्य से है? तो तेलंगाना राज्य से। किस देश ने हाल ही में मार्च वर्ष दो हज़ार तेईस में पोलियो की पहली मौत की पुष्टि की? तो यह अफगानिस्तान। किस देश ने हाल ही में वर्ष दो हज़ार तेईस में पोलियो से पहली मौत की पुष्टि की है? तो यह अफगानिस्तान में। किस राज्य में ने हाल ही में तेरहवां हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है? तो यह हरियाणा। किस राज्य ने हाल ही में तेरहवीं हॉकी इंडियन सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है? तो यह हरियाणा। हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग का चेयरमैन कौन बने हैं? तो यह मनोज सोनी। हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग का चेयरमैन कौन बना है? तो मनोज सोनी। डिजिटल सेवाओं के लिए लॉन्च किया गया हिट डेटा पोर्टल का संबंध किस राज्य से है? तो यह हिमाचल प्रदेश। डिजिटल सेवा के लिए लॉन्च किया गया हिट डेटा पोर्टल का संबंध किस राज्य से है? तो यह हिमाचल प्रदेश से है।
हाल ही में किन दो देशों के बीच संयुक्त अभ्यास समुद्र शक्ति को चौथा संस्करण का आयोजित हुआ? तो यह भारत और इंडोनेशिया के बीच। हाल ही में कौन सा दो देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास समुद्र शक्ति के चौथा संस्करण आयोजित हुआ? तो यह भारत और इंडोनेशिया। किस राज्य सरकार ने गीता कर्मिकुला बीमा योजना शुरू की? तो यह तेलंगाना। किस राज्य सरकार ने गीता कर्मिकुला बीमा योजना शुरू की? तो यह तेलंगाना। सौरमंडल के दूसरे सबसे बड़े ग्रह शनि की बासठ नए उपग्रह की खोज हुई है। अब शनि ग्रह के पास कुल कितना उपग्रह है? तो यह 145 उपग्रह। सौरमंडल के दूसरे सबसे बड़े ग्रह शनि का बासठ नए उपग्रहों की खोज हुई हाल ही में हुई है। अब शनि ग्रह के पास कुल कितने उपग्रह हैं? तो यह 145 उपग्रह हैं। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार श्रीलंका पर्यटन क्षेत्र में किस देश के पर्यटकों ने सर्वाधिक उपस्थिति दर्ज की? तो यह भारत। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार श्रीलंका पर्यटन क्षेत्र में किस देश के पर्यटकों ने सर्वाधिक उपस्थिति दर्ज की? तो यह भारत। जम्मू कश्मीर के बाद किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा लिथियम का भंडार मिला है? तो यह राजस्थान। जम्मू कश्मीर के बाद भारत किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा लिथियम का भंडार मिला है? तो यह राजस्थान। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 9 मई 2023 को राष्ट्रपति भवन में आयोजित रक्षा अलंकार समारोह में कितने लोगों की कीर्ति चक्र से सम्मानित किया? तो यह आठ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 9 जुलाई 2023 को राष्ट्रीय भवन राष्ट्रपति भवन में आयोजित रक्षा अलंकरण अलंकरण समारोह में कितने लोगों की कीर्ति चक्र से सम्मानित किया? तो यह आठ। कितने वर्षों के बाद वर्ष 2023 में एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में भारत ने पुरुष युगल में पदक स्वर्ण पदक हासिल किया? तो यह अंठावन वर्ष। कितने वर्षों के बाद वर्ष 2023 में एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में भारत ने पुरुष युगल में पदक स्वर्ण पदक हासिल किया? तो यह अंठावन वर्ष। भारत ने किस देश में सातवें बंदरगाह का संचालन शुरू किया? तो यह म्यांमार। भारत ने किस देश में सातवें बंदरगाह का संचालन शुरू किया? तो यह म्यांमार। बच्चों के लिए digital health world health card बनाने वाला पहला राज्य कौन बना? तो यह उत्तर प्रदेश। बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य कौन बना? तो उत्तर प्रदेश। खबरों में रहा प्रोजेक्ट संजय का संबंध किससे है? तो यह भारतीय सेना से। खबरों में रहा प्रोजेक्ट संजय का संबंध किससे है? तो भारतीय सेना से। छः मई 2023 को भारत और किस देश के बीच भो भोलान भोलागंज में पहले बॉर्डर हाट का उद्घाटन किया गया? तो यह बांग्लादेश। छः मई 2023 को भारत और किस देश के बीच भोलागंज में पहले बॉर्डर हाट का उद्घाटन किया गया? तो बांग्लादेश के बीच। पंद्रह मई 2023 को परिवाह परिवहन और जनसांख्यिकी परिवहन परिवार और जनसांख्यिकी परिवर्तन थीम विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। पंद्रह मई दो हज़ार तेईस को परिवार और जनसांख्यिकी परिवर्तन थीम विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। हाल ही में भारतीय मूल के किस अमेरिकी को महिला संबंधी मुद्दों के लिए अमेरिकी दूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह गीता राव गुप्ता। हाल ही में भारतीय मूल के किस अमेरिकी को महिला संबंधी मुद्दों के लिए अमेरिकी दूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह है गीता राव गुप्ता। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने हाल ही में किस देश के पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी ग्रेट ब्रैडमैन को नया कोच नियुक्त किया? तो यह न्यूजीलैंड। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हाल ही में किस किस देश के पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी ग्रैंट ब्रैडमैन का नया को नया कोच नियुक्त किया? तो यह न्यूजीलैंड। हाल ही में कहाँ में मोनलम चेनमो उत्सव आयोजित किया गया? तो यह लेह में। हाल ही में कहाँ में मोनलम चेनमो उत्सव आयोजित किया गया? तो लेह में। किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने पानी के नीचे संचार के लिए प्रौद्योगिकी विकसित करने के लिए डीआरडीओ के साथ साझेदारी की? तो यह आईआईटी मद्रास। किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने पानी के नीचे संचार के लिए प्रौद्योगिकी विकसित करने के लिए डीआरडीओ के साथ साझेदारी की? तो यह है आईआईटी मद्रास। किस शहर में पुलिस ने हाल ही में स्टे इन योर लेन अभियान शुरू किया? तो यह शारजाह। किस शहर की पुलिस ने हाल ही में स्टे इन योर लेन अभियान शुरू किया? तो यह शारजाह। अठारह से बीस मई दो हज़ार तेईस तक तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एक्सपो दो हज़ार तेईस कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में। अठारह से बीस मई दो हज़ार तेईस तक तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एक्सपो दो हज़ार तेईस कहाँ आयोजित हुई? तो यह हुई नई दिल्ली में। मलयालम भाषा में स्नातकोत्तर पीजी करने वाली पहली मुस्लिम महिला कौन थी जिनका हाल ही में निधन हुआ? तो यह नबीसा उम्माल। मला मलयालम भाषा में स्नातकोत्तर पीजी करने वाली पहली मुस्लिम महिला कौन थी जिनका हाल ही में निधन हुआ? नबीसा उम्माल। ताशकंद में आयोजित एशिया कप चरण दो तीरंदाजी विश्व रैंकिंग टूर्नामेंट में भारत चौदह पदक जीतने जीतकर कौन सा स्थान पर रहा? तो यह पहले स्थान पर। ताशकंद में आयोजित एशिया कप चरण दो तीरंदाजी विश्व रैंकिंग टूर्नामेंट में भारत चौदह पदक जीतकर कौन सा स्थान पर रहा? तो यह पाँच पहले स्थान पर। लव इन द नाइन्टीज नामक फिल्म तागिन समुदाय पर बनी पहली फिल्म है, इसका संबंध किस राज्य से है? तो यह है Arunachal Pradesh. Love in the nineties नामक फिल्म तागिन समुदाय पर बनी फिल्म है, इसका संबंध किस राज्य से है? तो यह अरुणाचल प्रदेश से है। भारतीय मूल के किस अमेरिकी अमेरिकन को हाल ही में अमेरिका में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह नीरा टंडन। भारतीय मूल के किस अमेरिकन को हाल ही में अमेरिका में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह नीरा टंडन। फिच रेटिंग ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत की जीडीपी वृद्धि दर प्रतिशत रखने का आकलन किया? तो यह छः परसेंट। फिच रेटिंग ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना प्रतिशत रखने का आकलन किया? तो छः परसेंट। किसने हाल ही में पोषण भी पढ़ाई भी नामक एक अभियान की शुभारंभ किया गया? तो यह स्मृति ईरानी। किसके द्वारा हाल ही में पोषण भी पढ़ाई भी नामक एक अभियान की शुभारंभ किया गया? तो यह स्मृति ईरानी। बारह से तेरह मई दो हज़ार तेईस को ढाका बांग्लादेश में महासागर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो यह छठवां है। बारह से तेरह मई दो हज़ार तेईस को ढाका बांग्लादेश में महासागर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो छठा संस्करण। चलने का अधिकार को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो यह पंजाब। चलने का अधिकार लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो पंजाब। पर्यटन स्थलों की स्वच्छता बरकरार रखने के लिए किस राज्य की पुलिस ऑपरेशन मर्यादा नामक एक विशेष अभियान चला रही है? तो यह है उत्तराखंड। पर्यटक पर्यटन स्थलों स्थलों की स्वच्छता बरकरार रखने के लिए किस राज्य की पुलिस ऑपरेशन मर्यादा नामक एक विशेष अभियान चला रही है? तो यह उत्तराखंड। हाल ही में चर्चा में रहे फ्यूगो ज्वालामुखी किस देश में अवस्थित है? तो यह है ग्वाटेमाला। हाल ही में चर्चा में रहा फ्यूगो ज्वालामुखी किस देश में अवस्थित है? तो यह है ग्वाटेमाला। ईरान के जल के जेल में कैद किस महिला पत्रकार को UNESCO world press freedom prize दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया? तो यह उपयुक्त सही, मतलब नीलोफर हिम हमीदी, इलाहिल मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी तीनों हैं। ईरान के जेल में कैद किस महिला पत्रकार को UNESCO world press freedom prize दो हज़ार तेईस से सम्मानित किया गया? तो है लिनोफर हमीदी, इलाहे मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी तीनों है। इसका तो डी ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त सभी। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवात तूफान मोचा या मोखा को किस देश द्वारा नाम दिया गया? तो यह यमन। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवात तूफान मोचा या मोखा को किस देश द्वारा यह नाम दिया गया? तो यह यमन द्वारा। हाल ही में एंटोनियो कार करवाजल का निधन हुआ, वे निम्न में से किससे संबंधित थे? तो यह फुटबॉल से। हाल ही में एंटोनियो करवाजल का निधन हुआ, वह निम्न में से किससे संबंधित थे? तो फुटबॉल से। किस कंपनी ने हाल ही में आईसीसी के ग्लोबल स्पॉन्सर के रूप में भारत पे की जगह ली है? तो यह मास्टर मास्टर कार्ड। किस कंपनी ने आईसीसी के ग्लोबल स्पॉन्सर के रूप में भारत पे की जगह ली है? तो यह मास्टर कार्ड। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस का अवसर पर 11 मई 2023 को कितने करोड़ रुपए के वैज्ञानिक परियोजना का रिलायंस व लोकार्पण किया, शिलान्यास व लोकार्पण किया? तो यह अंठावन सौ करोड़। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के अवसर पर 11 मई 2023 को कितने करोड़ रुपए का वैज्ञानिक परियोजनाओं का शिलान्यास व लोकार्पण किया? तो अंठावन सौ करोड़। किस राज्य सरकार ने सी हरियाणा संग्रहालय का उद्घाटन किया? तो यह आंध्र प्रदेश। किस राज्य सरकार ने सी हरियालय सी हैरियर संग्रहालय का उद्घाटन किया? तो यह आंध्र प्रदेश। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो यह योगी आदित्यनाथ। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो Yogi Adityanath. L'Oreal world sportsman of the year award award और world team of the year award दोनों शामिल हासिल करने वाले पहले एथलीट कौन बने हैं? तो यह है Lionel Messi, Argentina. L'Oreal world sportsman of the year award और world team of the year award दोनों हासिल करने वाले पहले एथलीट कौन बने हैं? तो लियोनल मेसी, अर्जेंटीना। हाल ही में जारी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक स्वास्थ्य वैश्विक सैन्य व्यवस्था में शीर्ष पर रहा? तो यह अमेरिका। हाल ही में जारी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक सैन्य व्यवस्था में शीर्ष पर रहा? तो यह अमेरिका। फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 किसने जीता? तो यह उड़ीसा। फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 किसने जीता? तो उड़ीसा ने। नाटो द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभियान अभ्यास लॉ लॉर्ड शील्ड 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो यह तेलंग तेलिन एस्टोनिया में। नाटो द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास लॉर्ड शील्ड 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो तेलिन एस्टोनिया में। हाल ही में प्रकाश सिंह बादल का निधन हुआ, वे किस राजनीतिक दल से संबंधित है? तो यह शिरोमणि अकाली दल। हाल ही में प्रकाश सिंह बादल का निधन हुआ, वे किस राजनीतिक दल से संबंधित है? तो शिरोमणि अकाली दल। हाल ही में कोप इंडिया 2023 वायु अभियान में किन देशों ने भाग लिया? तो यह भारत और अमेरिका। हाल ही में कोप इंडिया 2023 वायु अभ्यास में किन देशों ने भाग लिया? तो भारत और अमेरिका ने। किस देश ने रतन टाटा को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया? तो यह ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलिया ने। किस देश ने रतन टाटा को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया? तो ऑस्ट्रेलिया ने। भारत के पहले गांव को किस नाम से जाना जाएगा? तो यह माना उत्तराखंड। भारत के पहले गांव को किस नाम से जाना जाएगा? तो माना उत्तराखंड। वर्ल्ड विश्व बैंक के लॉजिस्टिक लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो यह अड़तीसवां। विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो अड़तीसवां। 22 अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया? तो यह हमारे ग्रह के निवेश करें, हमारे ग्रह में निवेश करें। 22 अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया? तो यह हमारे ग्रह में निवेश करें। हाल ही में किस देश से संबंधित प्रसिद्ध लेख तारिक फतेह का तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो यह पाकिस्तान। हाल ही में किस देश से संबंधित प्रसिद्ध लेखक तारिक फतेह का तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो यह पाकिस्तान। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यह चौबीस अप्रैल को। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो चौबीस अप्रैल को।
टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज सात हज़ार रन बनाने वाले भारतीय कौन बने? तो यह Virat Kohli. T twenty cricket में सबसे तेज सात हज़ार रन बनाने वाले भारतीय कौन बने हैं? तो यह विराट कोहली। और इसी के साथ हमारा आठ सौ बारह प्रश्न के साथ यह पूरा का पूरा बुक यहाँ पे समाप्त होता है। यह देखिए यहाँ पे आंसर किए, आप लोग चाहे तो इसे देख सकते हैं, मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपसे बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत आवश्यकता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इससे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।